हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपकी मैम इला क्रांति और आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूं नया चैप्टर, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर विद्युत धारा चैप्टर आज से हम शुरू करने वाले हैं। तो भाई स्वागत करती हूं इस क्लास में आप सभी बच्चों का। फटाफट सारे बच्चे ज्वाइन हो जाओ, अपने सारे दोस्तों को इस क्लास की लिंक शेयर कर दो, सबको बुला लो भाई पढ़ने के लिए, है कि नहीं? पेन कॉपी नोट्स हर बार आपको बनाना है। पढ़ चुके हो नहीं पढ़े हो फिर भी जो भी मैं बोलूंगी उसको अच्छे से सुन करके अपने शब्दों में लिखना बहुत जरूरी है। तो फिर जल्दी से क्विकली हम क्लास स्टार्ट करेंगे। जल्दी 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 गाइस, फटाफट आ जाओ सारे बच्चे। कहाँ हो भाई? आ गए ना? चलो बहुत ही बढ़िया। अब भाई जो बच्चे आ गए हो जल्दी से क्विकली वीडियो को लाइक कर दो और हम शुरू करते हैं आज की हमारी ये क्लास। तो बेटा आज विद्युत धारा तीसरा चैप्टर का पहला लेक्चर आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम टॉपिक कवर करने वाले हैं विद्युत धारा, धारा घनत्व और अनुगमन वेग या अपवाह वेग। आप सभी को पता है कि विद्युत धारा चैप्टर अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका वेटेज भी बहुत ज्यादा रहता है, तो बहुत ध्यान से आपको लेक्चर को सुनना है, एकदम ध्यान से आप लोगों को हर कॉन्सेप्ट को डीप में समझना है। गाइस देखो, अगर आप कॉन्सेप्ट्स को डीप में गहराई से अगर समझोगे ना, तो गहराई से समझने का बहुत ज्यादा फायदा होता है कि आपको न्यूमेरिकल बहुत अच्छे से बन जाएंगे। ओके गाइस, तो विद्युत धारा, धारा घनत्व, अनुगमन वेग, अपवाह वेग, ये टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो भाई देखो, जब हम लोगों ने इसके पहले दो अध्याय जो हम लोगों ने पढ़े, विद्युत आवेश तथा क्षेत्र, स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता, तो जब हम लोगों ने कक्षा 12वीं की फिजिक्स की शुरुआत करी थी तो बिल्कुल इसी इमेज से, इसी तड़कती भड़कती फोटो से ही हमारी ये जो 12th physics की कहानी है, 12th physics की जो साइंस है, क्लास है हमारी, वो हमारा जो है शुरू हुआ था। इससे ही मैं आज की ये क्लास को भी कंटिन्यू करने वाली हूँ। बिल्कुल हम लोगों ने विद्युत के बारे में कक्षा 10वीं में ऑलरेडी काफी कुछ पढ़ रखा था, ठीक है, जिसमें से पहले और दूसरे अध्याय में हम लोगों ने स्थिर आवेश के बारे में समझा। किसके बारे में बेटा? स्थिर आवेश के बारे में समझा, ठीक है। अब क्या होगा कि अब जो है आवेश स्थिर ना होकर के क्या करेंगे, गतिशील रहेंगे। क्या रहेंगे? गतिशील रहेंगे, मतलब कि बहने लगेंगे। तो जब आवेश स्थिर ना होकर के चलने लगते हैं, बहने लगते हैं, उनके पैर आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं? पंख आने जाते हैं, पैर नहीं पंख आ जाते हैं, सोचो, ठीक है। अब जब क्या होता है, विद्युत धारा मतलब कि जब आवेश जो है चलने लगते हैं या उड़ने लगते हैं, जो भी आप बोल सकते हो, तो वहां पे क्या प्रवाहित होती है, फिर विद्युत धारा प्रवाहित होती है। नई भौतिक राशि हम लोगों को मिलती है विद्युत धारा, ठीक है। तो ये जो हमारा पिक्चर यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, ठीक है। अब लाइटनिंग ये एक बहुत ही नेचुरल फिनोमेना है, सब इस चीज से वाकिफ है, इसीलिए ये एग्जाम्पल लिया जाता है, ठीक है। तो इस नेचुरल फिनोमेना में क्या होता है, बेटा इस नेचुरल फेनोमेना में ये होता है कि यहाँ पर बादलों में जब आवेश जो है वो बादल जो है आपस में जब टकराते हैं, जिसकी वजह से आवेशों के बीच में स्थानांतरण होता है आकर्षण की वजह से, ठीक है। अब स्थानांतरण होता है तो हम लोगों को बिजली जो है चमकती हुई दिखाई देती है, और आप सभी को पता है कि थोड़े से समय के लिए, कुछ समय के लिए हम लोगों को बिजली चमकती हुई दिखाई देती है। और कहीं कहीं पर इस तरीके की जो बिल्डिंग्स रहती है, इन बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में तड़ित चालक भी लगाया जाता है कि अगर मान लो कि बिजली गिरी, एकदम से गिरी, तो उस तड़ित चालक के माध्यम से सीधे सीधे अर्थ में चले जाए। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोगों को पहले चैप्टर के लेक्चर्स में मैंने आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पर आवेश जो है बहते हैं, जैसे कि मान लो ये वाला जो करंट है, ठीक है, ये वाला जो करंट है, हो क्या रहा है यहाँ पर देखो, ये बिल्कुल जो है इस तरीके से आ रहा है, पर ये क्षणिक होता है, कुछ समय के लिए होता है। धारा प्रवाह के कारण ही हम लोगों को जो बिजली है वो चमकती हुई दिखाई देती है आसमान में, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग अब आवेश के प्रवाह के कारण जो हम लोगों को धारा प्राप्त हो रही है वो हम लोग पढ़ेंगे। ये स्टोरी जो बेंजामिन फ्रैंकलिन जी ने इलेक्ट्रिसिटी की, विद्युत की खोज करी, ठीक है, तो उन्होंने बताया कि विद्युत जो है दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है स्थिर विद्युत, ठीक है, और एक तो होता है विद्युत धारा, ठीक है। मतलब जब विद्युत आवेश का प्रवाह हो तो हम लोगों को धारा प्राप्त होता है। सारा स्थिर विद्युत का जो भी इलेक्ट्रोस्टैटिक का हमारा कॉन्सेप्ट है सब हम लोगों ने पढ़ लिया, क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस किए। बिल्कुल अगर वो कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी आपको इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे। तो इसके लिए अभी तक अगर आप लोगों ने लेक्चर्स नहीं देखे, अटेंड नहीं किए हैं, तो पक्का पहला और दूसरा चैप्टर पूरा आप लोगों को जो है कवर कर लेना है, तब आप लोगों को विद्युत धारा को समझने में और भी आसानी होगी। तो क्लास के बाद बिल्कुल आप लोग बैकअप क्लियर रखो, और जिनके क्लियर है उनके लिए तो बहुत ज्यादा अच्छी बात है, एकदम अच्छे से स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पर। तो भाई देखो, विद्युत धारा जो है बिल्कुल आवेश के प्रवाह, जैसे कि अब मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगी कि जैसे स्थिर विद्युत जो हम लोग स्थिर आवेश जो हम लोग पढ़े थे, ठीक है, तो वहां पे हम लोग क्या करते थे, इस तरह से एक चालक गोला लेते थे, ठीक है, जिसमें आवेश जो है वो स्थिर रूप से रहते थे। क्या क्या रहते थे, आवेश जो है हमारे स्थिर रूप से रहते थे, और जिसको हम लोग आवेशन की विधियां भी पढ़े थे कि इनको आवेशित कैसे करते हैं। अब इस प्रकार से मैं क्या करूंगी, दो विपरीत आवेश जो है दो चालक में है, अगर दो विपरीत आवेश दो चालक में है, देखो इसमें धन है इसमें ऋण है, तो अगर मैं इनको क्या करूं, एक वायर ले लूं, कॉपर वायर या ऐसा तार, चालक तार, मतलब कि जो धातु का बना हो, जैसे एल्यूमिनियम है, कॉपर है, सिल्वर है, ठीक है, तो आप लोगों को चालक कुचालक के बारे में तो पता ही है, ठीक है। तो इस तरीके से कोई चालक तार अगर आप इन दोनों के बीच में जोड़ दोगे तो क्या होगा, क्या होगा, तो आप लोग देख सकते हो कि ये धन आवेशित चालक गोला है, ठीक है। धन आवेशित चालक गोला का विभव कैसा होगा, उच्च होगा उसके कंपेयर में, क्योंकि धन जो है बड़ा होता है ऋण से, ये आप सभी को पता है। ये क्या है, ऋण आवेशित चालक गोला है, तो इसका विभव कैसा होगा, निम्न विभव होगा, ठीक है। और हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव के बारे में पढ़ा, जहां पर हमने देखा था कि जो विभव है वो क्या होता है, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ क्या है, गति करता है, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ गति करता है, इसकी दिशा होती है। यहाँ पर है क्या, यहाँ पर एक्चुअली में विभव में अंतर है, ठीक है। मान लो कि यहाँ का विभव क्या है, V1 है, यहाँ का विभव V2 है, तो इस विभव में अंतर की वजह से क्या होता है, यहाँ से क्या बहेगा, आवेश जो है प्रवाहित होना शुरू कर देगा उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आवेश जो है वो इस तरीके से प्रवाहित होने लगे, तो इन आवेशों के प्रवाह की वजह से हमें यहाँ पर क्या मिलेगी, इस तार में जो है विद्युत धारा प्राप्त होगी। इस विद्युत धारा को हम लोग आई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, किससे प्रदर्शित करते हैं, आई से प्रदर्शित करते हैं। अब ये विद्युत धारा कितने समय में कितना आवेश प्रवाहित करता है, ठीक है, तो आवेश प्रवाह की दर जो है वो क्या कहलाती है, विद्युत धारा कहलाती है। इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर आई और कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है कितने समय में, ठीक है। जैसे कि अगर मान लो कि मैं ये कहूं कि एक सेकेंड में कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है, वो क्या हो जाएगी, उसकी विद्युत धारा हो जाएगी। अगर हम लोग क्या कर ले टी, अगर एक सेकेंड के लिए बात करें, ठीक है, किसकी बात करें, अगर हम बात करें किसकी, एक सेकंड की, तो एक सेकंड में जितना आवेश इस तार में से प्रवाहित होगा वही उसकी विद्युत धारा कहलाएगी। अब इसके अनुसार जो है आगे कैलकुलेशन होता है, ठीक है। और ये तो हो गया विद्युत धारा के बारे में मैंने आपको बताया। अब मान लो कि विद्युत धारा थोड़े से समय के लिए बह रही है, जैसे कि बहुत बड़ी लंबी चौड़ी तार है, ठीक है, तो पूरी लंबी चौड़ी धार का एक साथ विद्युत धारा कैलकुलेट करना हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं, छोटा सा हिस्सा ले सकते हैं, उसका छोटे से हिस्से का कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो छोटे से हिस्से में बहुत ही स्मॉल समय के लिए जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तात्क्षणिक विद्युत धारा बोलते हैं। जैसे कि मान लो ये कोई वायर है, इसमें से ये विद्युत धारा हम क्या कर रहे हैं, प्रवाहित करवा रहे हैं, ठीक है। अब ये विद्युत धारा अगर प्रवाहित करवा रहे हैं तो मान लो कि छोटे से हिस्से में क्या हो रहा है, dQ धारा प्रवाहित हो रही है, क्या हो रही है, dQ धारा प्रवाहित हो रही है, और ये छोटा सा समय है dt, इसको हम लोग डेल्टा t और डेल्टा q ऐसा भी लिख सकते हैं, ठीक है, डेल्टा t और डेल्टा q भी लिख सकते हैं। तो यहां पर हम लोगों को क्या प्राप्त होगी, तात्क्षणिक विद्युत धारा प्राप्त होगी। तात्क्षणिक विद्युत धारा को हम लोग स्मॉल I से प्रदर्शित करते हैं और ये हो जाएगा क्या, del Q by del T। और यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं क्या, लिमिट लगता है जब भी ताक्षणिक की बात होती है, 11वीं में ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। ये डेल्टा टी टेंस तो जो है वो क्या है, जीरो की तरफ अग्रसर है, ठीक है, मतलब बहुत छोटा स्मॉल वैल्यू है, तो उसको हम लोग का क्या बोलते हैं, ताक्षणिक विद्युत धारा बोलते हैं। अब हम इसके मात्रक और विमा के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो विद्युत धारा है, विद्युत धारा का जो मात्रक होता है, ठीक है, मात्रक, तो जैसे कि इसका सूत्र क्या है, I बराबर Q by T, ठीक है। तो Q का मात्रक होता है कुलाम, टी का मात्रक होता है क्या, सेकंड। तो इसका एक मात्रक तो हो गया क्या, कूलाम पर सेकंड, ठीक है। और क्योंकि एम्पियर साइंटिस्ट का नाम है, उन्होंने ही हम लोगों को विद्युत धारा का जो है स्टडी करके बताया था इसके बारे में, ठीक है। सो इसलिए यहाँ पर हम लोग इसका मात्रक कैपिटल ए मतलब कि एम्पियर से भी प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। ये तो हो गया विद्युत धारा का मात्रक। और अगर आप विमा की बात करें, ठीक है, किसकी बात करें, विमा की बात करें, तो विमा जो है क्या हो जाएगा भाई, इसका जो विमा है, आप लोगों ने विमा के बारे में पढ़ा होगा, M, L, T और A। ये जो है हम लोग जो मूल भौतिक राशियां होती है, जो आप लोगों ने मात्रन एंड मापन में पिछले क्लास में 11th में पढ़ा होगा, उसके अनुसार इन चारों को हम लोग लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो इसका विमा होगा ना, वो हमारा एम्पियर ही होगा, मतलब कि M की घात 0, L की घात 0, T की घात 0 और A। ये क्या हो गया, विद्युत धारा की विमा हो गई, ठीक। अब ये विद्युत धारा की विमा की तो बात हम लोगों ने कर ली, अब किसकी बात करेंगे भाई, किसकी बात करेंगे अब हम बात करेंगे कि ये सदिश राशि है कि अदिश राशि है, ठीक है। तो जो विद्युत धारा होती है वह एक प्रकार की कैसी राशि है, अदिश राशि है। कैसी राशि है ये, अदिश राशि। अरे भाई मैम यहाँ पर तो डायरेक्शन है, धारा बह रही है, तो धारा तो इस दिशा में भी बह सकती है या धारा तो इस दिशा में भी बह सकती है, तो यहाँ तो दिशा की बात हो रही है, फिर भी ये अदिश राशि कैसे है? तो बेटा ये अदिश राशि ऐसे है कि यहाँ पर हम लोगों ने विद्युत आवेश के बारे में पढ़ा था कि विद्युत आवेश जो है वो अदिश राशि होता है, ठीक है। समय भी यहाँ पर कैसी राशि है, अदिश राशि है, ठीक है। क्योंकि दोनों ही अदिश राशियां हैं, इसलिए जब हम लोगों को बहुत सारे करंट्स को जो है, बहुत सारे विद्युत धारा को जब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, जोड़ना होगा, तो ये जो है सदिश योग के नियम का पालन नहीं करेगा, क्योंकि कोई भी राशि, भौतिक राशि अगर सदिश राशि है तो सदिश योग के नियम का पालन भी करना चाहिए, पर ये विद्युत धारा सदिश योग के नियम का पालन नहीं करती है, सामान्य बीजगणितीय रूप से जुड़ती है, इसलिए ये जो हमारी विद्युत धारा जो है वह कैसी राशि है, अदिश राशि है, ठीक है। अब विद्युत धारा जो यहाँ पर आवेश के प्रवाह के कारण जो बहती है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आवेश का प्रवाह होता है, ठीक है, जैसे कि मान लो कि मैंने एक तार का टुकड़ा लिया, इस तरीके से बेलनाकार तार है, इस तार का टुकड़ा लिया, ठीक है, इसमें धारा बहेगी, ठीक है। ये धारा कब बहेगी, जब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो है विभवांतर लगाएंगे, तब जो है धारा बहेगी, विभवांतर की वजह से उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ बहेगी, ठीक है। तो इस चालक तार के अंदर किन आवेशों का प्रवाह होता है, कौन बताएगा भाई, किन आवेशों का, धन आवेश का कि ऋण आवेश का, इलेक्ट्रॉन का कि प्रोटॉन का? आप लोगों ने इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो पढ़ा है ना, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है कि प्रोटॉन का? यस, क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो किधर से किधर बहते हैं, ये जो है ऋण से धन की तरफ बहते हैं। जाहिर सी बात है ऋणात्मक आवेश है तो वो ऋण से धन की तरफ ही बहेगा। पर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के बहने के कारण ही विद्युत धारा क्यों मिलती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है इस तरीके से अपनी कक्षा में जो है बाह्य कक्षाओं में जो है पाए जाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, बाह्य कक्षाओं में पाए जाते हैं, और अपने नाभिक से जो है कमजोर बंध से बंधे होने के कारण वो मुक्त अवस्था में रहते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो एकदम फ्री रहते हैं, जिसकी वजह से क्या करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स ही जो है गति करते हैं और इलेक्ट्रॉनों की गति की वजह से हम लोगों को विद्युत धारा जो है वो प्राप्त होती है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग ये बोल सकते हैं कि आवेश, धन आवेश जो है इस तरीके से धन से ऋण की तरफ बह रहा है और जो हमारा ऋण आवेश मतलब कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन है वो बिल्कुल विपरीत दिशा में बह रहा है और धारा के विपरीत हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, विद्युत धारा प्राप्त होती है। अब जब ये इलेक्ट्रॉन जो बहते हैं इनका मान क्या होता है, 1.6 गुणा 10 की घात -19 कूलाम। तो भाई ये तो हम लोगों ने पहले चैप्टर में ही पढ़ लिया था कि जो हमारा इलेक्ट्रॉन होता है उसका मान क्या होता है। ठीक, बिल्कुल। तो भाई अब अगर इसको आप लोगों को परिभाषित करना है तो इसकी परिभाषा कैसे लिख सकते हो, ये क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ठीक है, क्या है ये, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो किसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से, किसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से एकांक समय में जो विद्युत आवेश प्रवाहित होता है वही उसकी विद्युत धारा कहलाती है। ठीक है, और अगर मान लो आप लोगों से परीक्षा में पूछा कि 1 एम्पियर विद्युत धारा का मतलब क्या होता है, तो 1 एम्पियर विद्युत धारा का मतलब होता है कि जब 1 कूलाम आवेश 1 सेकंड में किसी चालक तार से प्रवाहित हो तो वो 1 एम्पियर की विद्युत धारा कहलाती है। ठीक है, 1 एम्पियर की विद्युत धारा कहलाती है। ठीक, तो ये हो गई भाई विद्युत धारा की बात, सभी को क्लियर है कि नहीं? बहुत ही आसान है एकदम। अभी तक हम लोग स्थिर आवेश का अध्ययन कर रहे थे, अब हम लोग चलते हुए गतिमान आवेश का जो है अध्ययन कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को विद्युत धारा मिल रही है। ठीक, ओके। सो अब हम बात करेंगे किसकी, धारा घनत्व की बात करेंगे। धारा घनत्व की बात करने से पहले फटाफट से यहाँ पर इस डायग्राम में हम लोग देख लेते हैं जो जो मैंने आप लोगों को बताया था। बिल्कुल आप लोगों को इमेजिन करना था पहले, पर अब मैं दिखा दे रही हूं। अगर जो बच्चे इमेजिन नहीं कर पाए होंगे तो उसको समझना है। देखो इस तरीके से क्या होता है, कोई भी एक परमाणु होता है, उस परमाणु में अंदर में नाभिक और बाहर में इलेक्ट्रॉन, बाह्य कक्षाओं में सभी को पता है। और ये इलेक्ट्रॉन मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्री होते हैं, ये जो है गति करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से अगर कोई अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए एरिया मैंने लिया, यहाँ पर दिख रहा होगा आप लोगों को डायग्राम में, ये एरिया लिया, तो इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है, इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से, सॉरी, कितना आवेश प्रवाहित हो रहा है, ठीक है, वो उसकी विद्युत धारा कहलाती है। और आप देख सकते हो यहाँ पे डायग्राम में जो धारा की दिशा है वो धन आवेश जिधर है उधर उस दिशा में होगा और इलेक्ट्रॉन जो है वो विपरीत दिशा में बहते हैं। 10th में भी ऑलरेडी आप लोगों ने ये चीज पढ़ा होगा, इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे विपरीत दिशा में बहते हैं, क्यों बहते हैं, ठीक है। तो इस वजह से जो है यहाँ पर मैंने आप लोगों को डायग्राम दिखा दिया, एकदम क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी, मतलब बात समझ लेते हैं यहाँ पर, मतलब कैसे विद्युत धारा प्रवाहित होती है, कोई विद्युत परिपथ में कैसे होता है। जैसे कि आपके घर का भी अपना विद्युत परिपथ है जिसमें bulb, light, TV, fridge, cooler सब कुछ है। ठीक है, यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने जो है एक चालक तार में क्या करा है, वोल्टेज अप्लाई किया है, मतलब कि हम लोगों ने उसको विभवांतर दिया है। और इस विभवांतर की वजह से जब इस तरीके से चालक तार में क्या होती है, धारा प्रवाहित होती है। तो मान लो यहाँ पे आई धारा प्रवाहित हो रही है, क्यों हो रही है, जो हम लोगों ने देखा उसी की वजह से हो रही है। इस विभवांतर की वजह से क्या होता है, इस विभवांतर की वजह से विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, ठीक है। क्या उत्पन्न होता है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। वैसे जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं नॉर्मली वो बहुत ही रैंडमली मूव करते हैं, मतलब कि बिखरे बिखरे होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन है, कोई माई बाप नहीं है उसका, ठीक है। तो यहाँ पर जब होता क्या है कि हम लोग जब विभवांतर लगाते हैं तो इस विभवांतर के कारण हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, विद्युत क्षेत्र प्राप्त होता है। और जब ये इलेक्ट्रॉन्स, चालक तार के जो इलेक्ट्रॉन्स है विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में जब आते हैं, ठीक है, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में जब आते हैं तो उन पर क्या लगता है, स्थिर विद्युत बल लगता है, सॉरी विद्युत बल बोलेंगे इसको, स्थिर विद्युत नहीं, ये विद्युत बल लगता है, ठीक है। आवेशों पर क्या लगता है, इस विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में क्षेत्र में आने के कारण विद्युत बल लगता है। और इस विद्युत बल के कारण क्या होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या होते हैं, त्वरित होते हैं, मतलब कि उनमें एसेलरेशन आता है और त्वरित होने की वजह से ही ये एक वेग प्राप्त करते हैं, ठीक है। क्या प्राप्त करते हैं, वेग प्राप्त करते हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉनों में गति होती है और फलस्वरूप हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, विद्युत धारा प्राप्त होती है। मतलब हम लोगों ने यहाँ पे विभवांतर लगाया और क्या मिला हम लोगों को, विद्युत धारा मिली। यहाँ पर आप इस डायग्राम में देख सकते हो कि ये जो ब्लू कलर वाली है, ब्लू कलर है, ये क्या है आप लोगों का, फ्री इलेक्ट्रॉन्स है जो इधर की तरफ बह रहा है, ठीक है। और जो धन आवेश है, अब जाहिर सी बात है धन आवेश तो वैसे देखा जाए तो स्थिर रहता है, पर कुछ माइनॉरिटी मतलब थोड़े बहुत जो प्रोटॉन है, ठीक है, थोड़े बहुत जो प्रोटॉन्स है वो यहाँ पे मतलब प्रोटॉन्स नहीं कहना चाहिए, एक काम करो इसको ऐसे समझ लो कि जैसे क्या होता है, ये मान लो कि बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। अब इस तरीके से जब होते क्या है, इलेक्ट्रॉन्स जो है छोड़ करके गति करना शुरू करते हैं, ठीक है, तो अपनी जगह का जो जो छोड़ देते हैं ना वो जगह खाली हो जाता है, ठीक है। तो इस खाली जगह को हम लोग क्या बोलते हैं, होल कहते हैं, ठीक है। इस होल को हम लोग धन आवेश अज्यूम कर लेते हैं। धन आवेश क्यों अज्यूम करते हैं, क्योंकि आपने कांच का छड़ और रेशम का टुकड़ा वाला जो देखा था, एग्जाम्पल जो देखा था आप लोगों ने पहले चैप्टर में, वहां पे देखा था इलेक्ट्रॉन जब अपना घर छोड़ के बाहर चले जाते हैं तो वो जो है मतलब धन आवेशित हो जाता है, और जिसके घर में जाते हैं वो क्या हो जाता है, ऋण आवेशित हो जाता है। तो बिल्कुल यहाँ पे क्या हो गया, ये जो होल्स है ये बिल्कुल व्हाइट कलर में, व्हाइट कलर दिख नहीं रहा होगा, पिंक से कर देती हूँ, ये जो होल्स है, ठीक है, ये होल्स जो है इलेक्ट्रॉन्स के हटने के कारण वो जगह खाली हो गई, जो क्या कहलाए, होल या फिर धन आवेश कहलाए, ठीक है, होल या धन आवेश। तो ये तो आप लोगों ने विद्युत परिपथ देख लिया, ठीक है, देख लिया भाई, सभी को क्लियर है कि नहीं। और यहाँ पे जो यहाँ पे ये जो वेलोसिटी है, ये जो वेग, मतलब कि यहाँ पे बल लगने के कारण जो त्वरित होता है, इस वेग के बारे में भी हम लोग आगे चल के पढ़ने वाले हैं, जिसको हम लोग अनुगमन वेग या अपवाह वेग आज की क्लास में ही कवर कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो बल लगता है विद्युत क्षेत्र के कारण वो आप लोगों का ये QE है ना, QE। और इसके पहले हम लोगों ने जो है विभव और विद्युत क्षेत्र में एक रिलेशन ऑलरेडी पढ़ लिया था ना, V/L, यही पढ़ा था ना, यही पढ़ा था ना, विद्युत क्षेत्र बराबर V by L, हाँ बिल्कुल यही पढ़ा था हम लोगों ने, धारिता में भी इसका इस्तेमाल किया था। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो E बराबर V by D, ठीक है, मतलब कि कितना लंबाई है उसका, और या फिर R, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस्तेमाल किया था दूरी, दूरी R L D जो है उसको हम लोग दूरी के लिए जो है डिनोट करते हैं, ठीक है। इतना सभी को क्लियर है, वेरी गुड। अब हम बात करते हैं जो है यहाँ पर अगर किसी इंस्ट्रूमेंट में हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग किसी इंस्ट्रूमेंट में इस तरीके से लगाते हैं, इंस्ट्रूमेंट मतलब समझ जाओ कि यहाँ पर हम लोगों ने एक बल्ब ले लिया है। वैसे घरों में तो हमारे बहुत सारे यंत्र होते हैं, ठीक है, बहुत सारे यंत्र रहते हैं, ठीक है, बट यहाँ पर जब मैं बल्ब को जलाना चाहूंगी तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पर मैंने बैटरी लगाया जिससे यहाँ पर विभवांतर मिला, ठीक है। जब ये विभवांतर है पर यहाँ पे एक स्विच भी है, जैसे आपके घरों में हर लाइट को जलाने के लिए, हर बल्ब को जलाने के लिए स्विच होता है, उसी तरीके से तो जब स्विच ओपन है तो कोई भी प्रकार से विद्युत धारा यहाँ पर प्रवाहित नहीं होगी, क्योंकि उसको रास्ता ही नहीं मिल रहा है। क्या? क्योंकि उसको रास्ता ही नहीं मिल रहा है, यहाँ पे गैप आ जा रहा है। पर जब हम लोग इस स्विच को क्या कर देंगे, इस स्विच को जो है ऑन कर देंगे, मतलब कि इस स्विच को जो है इस तरीके से क्लोज कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, स्विच ऑन हो जाएगा। जैसे ही स्विच ऑन होगा तो हम लोगों को यहाँ पे जो बल्ब है या फिर जो हेडलाइट है यहाँ पे क्या होगी, जलती हुई दिखाई देगी, ठीक है। ये जल रही है मतलब कि क्या हो रही है, ये जो परिपथ है वो क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, और परिपथ के पूरे होने के कारण यहाँ पे विद्युत धारा प्रवाहित होगी। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ये जो है आपका बल्ब है, है ना। जैसे ही हम लोगों ने स्विच को क्या किया, स्विच को बंद किया, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या प्राप्त हो गई, विद्युत धारा प्राप्त हो गई, ठीक। अब धारा घनत्व, तो धारा घनत्व की जो बात हम लोग करेंगे, जैसे कि हम लोगों ने इसके पहले के डायग्राम्स में देखा था, आप लोगों के पास इस तरीके से क्या था, इस तरीके से एक छोटा सा चालक का टुकड़ा हम लोग लेते हैं बेलनाकार का। ये क्या है, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, ये क्या है, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, ठीक है। तो इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से, इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से क्या प्राप्त बह रहे हैं, आवेश बह रहे हैं। क्या बह रहे हैं, आवेश, ठीक है। तो इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से कितनी धारा जो है, कितनी धारा जो है प्रवाहित होती है, वो उसका धारा घनत्व कहलाता है, ठीक है। घनत्व के बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, 11th class में भी आप लोगों ने बहुत सारी चीजों में घनत्व पढ़ा था। तो सामान्य रूप से घनत्व बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है। तो यहाँ पर द्रव्यमान के रूप में क्या बह रहे हैं, आवेश बह रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्योंकि अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, ठीक है, तो यहाँ पर आयतन की जगह में क्या हो जाएगा, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। तो हमें क्या मिल जाएगी फिर, धारा घनत्व मिल जाएगा कि इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, वो हमारा क्या कहलाता है, धारा घनत्व कहलाता है। यहाँ जो जे है वो क्या है, धारा घनत्व को हम लोग जे से डिनोट करते हैं, ठीक है। कैसे डिनोट करते हैं, धारा घनत्व को जे से डिनोट करते हैं। अब जाहिर सी बात है कि यहाँ पर ये इसका अगर मात्रक का अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे धारा जो है एम्पियर में है, ठीक है, धारा जो है किसमें है, एम्पियर में है। और यहाँ पर जो क्षेत्रफल है वो क्या हो जाएगा आपका, मीटर का वर्ग। मतलब कि यहाँ पे आप लोगों का जो धारा घनत्व है, ठीक है, धारा घनत्व का मात्रक क्या हो गया, एम्पियर पर मीटर स्क्वायर, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एम्पियर पर मीटर स्क्वायर या एम्पियर मीटर की घात -2, ठीक है। अब वीमा कौन निकाल के बताएगा भाई, वीमा कौन निकाल के बताएगा, जल्दी से बताओ मेरे को, कौन निकाल के बताएगा इसकी वीमा क्या होगी। तो धारा की वीमा हम लोगों ने निकाली थी, ठीक है, वीमा, धारा की वीमा मात्रक बता दिया, अब वीमा बता देती हूँ। तो यहाँ पे धारा की वीमा क्या निकाली थी हम लोगों ने, एम्पियर, ठीक है। और यहाँ पर जो हमारा क्षेत्रफल है कैपिटल ए, देखो भाई यहाँ पे कैपिटल ए क्षेत्रफल है, ठीक है, ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, और यहाँ पे ये जो है वो एम्पियर है, तो कंफ्यूज मत होना ए और ए में, ठीक है। तो यहाँ पर ए जो है वो क्या है, एम्पियर है, किसका, विद्युत धारा का मात्रक, ठीक, विद्युत धारा का मात्रक। और इसके अलावा क्षेत्रफल की विमा क्या हो जाएगी, क्षेत्रफल की विमा हो जाएगी L गुणा L, ठीक है, ये क्या हो जाएगी, क्षेत्रफल की विमा। यहाँ पे मैं किसकी विमा बता रही हूँ, धारा घनत्व की विमा बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी विमा को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ए एल की घात -2, ठीक है। और वैसे हम लोग को जब भी लिखना होता है विमा तो हम लोगों को पूरा पूरा लिखना होता है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम की घात 0 है ना, एल की घात -2, टी की घात 0 और ए, ये क्या हो गई, धारा घनत्व की विमा हो गई, ठीक है। क्या हो गई ये, धारा घनत्व की विमा, ठीक है। सभी बच्चे क्लियर हो, समझ में आ रहा है कि नहीं? क्यों भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं सभी को? हाँ, अभी हम लोगों ने विद्युत धारा और धारा घनत्व दो नई भौतिक राशि के बारे में देखा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मान लो कि हम लोग मतलब यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर अगर हम लोग अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को कम ज्यादा कर दिए, ठीक है, कम ज्यादा कर दिए अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को, मान लो कि ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो गया, ठीक है, बीच वाला हिस्सा, ठीक। तो धारा वही रहेगी पर धारा घनत्व वहां पे बदल जाएगा, क्योंकि धारा घनत्व जो है आपके क्षेत्रफल पर निर्भर कर रहा है, जबकि जो विद्युत धारा है, जबकि विद्युत धारा जो है वो अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं कर रहा है, कितने समय में कितना आवेश बह रहा है उस पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। किस पर निर्भर कर रहा है, कितने समय में कितना आवेश बह रहा है इस पर निर्भर कर रहा है, ठीक है। अब ये धारा घनत्व भी हो गया, ठीक है। अब हम देखेंगे क्या, अनुगमन वेग या फिर अपवाह वेग के बारे में। क्या देखेंगे बेटा, अनुगमन वेग या अपवाह वेग के बारे में। जैसे कि मैंने आप लोगों को इलेक्ट्रॉन्स के बारे में बताया है कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कैसे रहते हैं, एकदम फ्री मुक्त अवस्था में बाह्य कक्षाओं में रहते हैं। पर याद रखना कि जब वो मुक्त अवस्था में बाह्य कक्षाओं में रहते हैं तो मान लो कि ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, पर इनकी जो गति है ना वो रैंडम रहेगी। रैंडम मतलब इधर कभी बह रहा है कोई इलेक्ट्रॉन, इधर बह रहा है, ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर बह रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर बह रहा है, ठीक है, कोई इलेक्ट्रॉन इधर बह रहा है, ठीक है, और आपस में बहुत ज्यादा टकराएंगे भी, ठीक है। तो जब ये आपस में टकराएंगे तो टकराने के कारण क्या होगा, टकराने के कारण इनका वेग जो है वो जीरो हो जाएगा और इनकी जो गतिज ऊर्जा है वो क्या हो जाएगी, गतिज ऊर्जा जो है जीरो हो जाएगी। इस वजह से क्या करते हैं, ये गतिशील तो रहते हैं परंतु एक दूसरे की गति को कैंसल आउट कर देते हैं, तो इसका जो मतलब एवरेज वेलोसिटी होता है वो जो है शून्य हो जाता है, ठीक है। कैसे होता है, अब जैसे कि ये मान लो गति कर रहे हैं, अब जैसे ही टकराए तो उनकी गतिज ऊर्जा क्या हो गई, शून्य होगी। अब उसको कोई गतिज ऊर्जा देने वाला होगा नहीं वहां पे, ठीक है। जब हम लोग को विद्युत धारा प्रवाहित करनी होती है तब उसको गतिज ऊर्जा कैसे देते हैं उसको हम लोग समझेंगे। जैसे कि मैंने विद्युत परिपथ में आप लोगों को बताया सिखाया कि सोर्स लगेगा वहां पे, मतलब विभवांतर लगेगा, तब जाके विद्युत क्षेत्र की वजह से क्या होंगे, विद्युत क्षेत्र की वजह से वो सीधा सीधा जो है आगे की तरफ त्वरित होंगे। तो बिल्कुल उसी से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो गई, गतिज ऊर्जा शून्य हो गई। इसका मतलब क्या हो गया, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे देखो, वैसे तो 1 मीटर क्यूब आयतन में, ठीक है, 1 मीटर क्यूब आयतन में, 1 मीटर क्यूब आयतन में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है ना, किसी चालक तार के इलेक्ट्रॉन की संख्या, वो 10 की घात 29 होती है इलेक्ट्रॉन की संख्या, ठीक है। और इनका जो स्पीड होता है, किसका, इलेक्ट्रॉन का जो वेग होता है या स्पीड होता है, ये होता है 10 की घात 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, 10 की घात 5 मीटर पर सेकेंड, इतना ज्यादा वेग उसका होता है। परंतु ज्यादा वेग होने की वजह से भी ये क्या होता है, बार बार टक्कर खाता है और इसकी जो गतिज ऊर्जा है वो क्या हो जाती है, शून्य हो जाती है। और इसी वजह से हम लोगों को जो है इसका जो परिणामी औसत वेग जो है, जैसे मान लो कि अगर पहला इलेक्ट्रॉन u1 है, दूसरा इलेक्ट्रॉन u2 है, तीसरा इलेक्ट्रॉन क्या है u3 है, इस तरीके से मान लो n संख्या में इलेक्ट्रॉन्स है, कितनी संख्या में, n संख्या में इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। इन सारे इलेक्ट्रॉन्स का वेग है ये इलेक्ट्रॉन, n संख्या में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है उन सारे इलेक्ट्रॉनों का वेग है। तो यहां से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, औसत वेग मिल जाएगा, ठीक है, औसत वेग मिलेगा अगर हम लोग करेंगे तो। पर क्योंकि इन सभी का वेग क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, इसलिए हम लोगों को बिना किसी विभवांतर के क्या मिलता है, इसका वेग जो है वो शून्य मिलता है, क्योंकि एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं। जब हम लोगों को इनको गति करवाना होता है, ठीक है, गति करवाना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि ये पहले वाले डायग्राम में आपने देखा था, यहाँ पर जब हम लोगों को इन इलेक्ट्रॉन्स को गति करवाना होता है तो हम लोग यहाँ पर विद्युत परिपथ में विभवांतर लगाते हैं, ठीक है। अब विभवांतर लगाने की वजह से जो है हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, यहाँ पर मतलब कि विद्युत बल प्राप्त होता है। विद्युत क्षेत्र से विद्युत बल, विद्युत बल की वजह से त्वरित होते हैं, त्वरित होने की वजह से उनका कुछ ना कुछ वेग होता है, जिससे हम लोगों को विद्युत धारा प्रवाहित होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होकर मिलती है। बस इसी चीज को समझना है, ठीक है, ध्यान से देखो, इसी चीज को समझना है। अब पहले तो ये था, अब देखो मान लो कि हमने क्या किया, इसको जो है किसी तरीके से विद्युत क्षेत्र के एरिया में ले आए। मान लो कि ये किसी विद्युत क्षेत्र में हम लोगों ने ले आया, यहाँ पे ये लाइन जो मैं खींच रही हूँ ग्रीन कलर की, ये मान लो कि आपका क्या है, विद्युत क्षेत्र, ठीक है। जैसे ही विद्युत क्षेत्र में आता है, ठीक है, जैसे ही विद्युत क्षेत्र में आता है तो क्या होता है, जैसे ही विद्युत क्षेत्र में आता है तो ये जो इनका गतिज ऊर्जा शून्य हो जा रहा था ना, वेग टक्कर के बाद, कब, टक्कर के बाद, टक्कर के बाद, ठीक है, टक्कर के बाद, तो जैसे ही हम क्या करते हैं यहाँ पर विभवांतर जब लगाते हैं, ये क्या कर दिया मैंने, विभवांतर लगा दिया, ठीक है। अब विभवांतर लगा दिया जिसकी वजह से ये विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में आ गया। अब ये जब विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में आ गया तो स्थिर बल का जो, सॉरी विद्युत बल का जो हम लोगों ने फॉर्मूला देखा था QE, ठीक है। अब यहाँ आवेश जो बह रहे हैं वो क्या है, इलेक्ट्रॉन्स बह रहे हैं, और ये इलेक्ट्रॉन्स जो है कैसे हैं, ऋण आवेशित है, तो इसलिए मैंने क्या कर दिया, -E लिख दिया, ठीक है। अब होगा क्या, विभवांतर लगाने की वजह से यहाँ पर इन इलेक्ट्रॉनों को विद्युत बल मिलेगा। क्या मिलेगा, विद्युत बल मिलेगा, ठीक है। तो विद्युत बल मिलने की वजह से क्या होगा कि जब ये एक दूसरे से टकरा करके, या फिर ये ऋण आवेश जो है वो धन आवेश से टकरा करके, ऋण आवेश जो है वो धन आवेश से टकरा करके जब उनका वेग जीरो हो जाता है, तो वेग जीरो होने के बावजूद इस स्थिर विद्युत नहीं, इस बल की वजह से, ठीक है, इस बल की वजह से, विद्युत बल की वजह से क्या होते हैं, पुनः इनको त्वरण प्राप्त होता है, ठीक है, त्वरित होते हैं, पुनः क्या होते हैं, ये त्वरित होते हैं। तो जैसे कि अगर हम एक इलेक्ट्रॉन के लिए समझ लेते हैं पहले, फिर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स के लिए समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे एक इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, है ना, अब एक इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया ये इधर उधर रैंडम मूव करता है, जिसको हम लोग जिग जैग मोशन भी बोल सकते हैं, कहीं पर भी वो जो है वो मूव कर रहा है, तो जाहिर सी बात है या टकराएगा, धन आवेश से टकराएगा, टकराने के बाद उनका क्या हो जाता है, वेग जो है जीरो हो जाता है, जिसकी वजह से इनकी जो गतिज ऊर्जा है वो भी क्या हो जाती है, गतिज ऊर्जा शून्य हो जाती है। पर हम लोगों ने अब क्या कर दिया है, इसको हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र में रख दिया है। किसमें रख दिया है, विद्युत क्षेत्र में रख दिया है। तो विद्युत क्षेत्र में रखने के बाद, विद्युत क्षेत्र में रखने के बाद होता क्या है, जब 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 इनकी जो गतिज ऊर्जा शून्य होती है, ठीक है, जब जब काइनेटिक एनर्जी शॉर्ट में लिख रही हूं, जब जब इनकी गतिज ऊर्जा शून्य होती है तो होता क्या है, विद्युत बल के कारण, विद्युत बल के कारण पुनः इनको क्या प्राप्त होती है, गतिज ऊर्जा प्राप्त होती है, जिसकी वजह से ये क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो त्वरित होते हैं, और इस त्वरण के कारण क्या प्राप्त होता है, इन इलेक्ट्रॉनों को वेग प्राप्त होता है, ठीक है। अब जैसे ही वेग प्राप्त हुआ, फिर से वो किसी से टकरा जाएंगे, क्या होगा, फिर से वो किसी से टकरा जाएंगे, पर फिर से उनको क्या होगा, ये सर्कल फिर से दोबारा चलेगा, पुनः चलेगा, फिर से टकराएंगे, तो सेकंड टाइम, ये फर्स्ट टाइम था मान लो, ठीक है, सेकंड टाइम में फिर से क्या प्राप्त होगा इन लोगों को, वेग v2 प्राप्त होगा, ठीक है। तो इसी तरह से बार बार इनको जब जब इनकी गतिज ऊर्जा जो है शून्य होती जाएगी तब तब इनको बार बार वेग प्राप्त होता जाएगा, ठीक है। इन सारे वेग का हम लोग क्या निकालेंगे, माध्य वेग या फिर औसत वेग निकालेंगे। जैसे ये क्या था v1 और ये क्या है v2, तो इन सब का हम लोग क्या निकालेंगे, माध्य वेग या औसत वेग, ठीक है। तो माध्य वेग या औसत वेग जो लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है। ये क्या हो जाएगा v1 plus v2 plus v3 plus dash dash dash, जितने भी हैं, जितने बार भी इनको वेग प्राप्त हुआ Vn, ठीक है। इन सब का अगर हम लोग औसत निकालेंगे तो ये हो जाएगा बटे में n। अब ये क्या प्राप्त हुए हम लोगों को, एवरेज वेलोसिटी प्राप्त हुई, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी प्राप्त हुई, जिसकी वजह से आवेश जो है चालक तार में इलेक्ट्रॉन्स जो है वो प्रवाह शुरू करेंगे, लगातार बहना शुरू करेंगे, टक्कर के बावजूद फिर से पुनः बहने लगेंगे। तो ये जो माध्य वेग है, ये माध्य वेग ही हमारा अनुगमन वेग या अपवाह वेग कहलाता है। क्या कहलाता है, अनुगमन वेग या फिर अपवाह वेग। अब अनुगमन का मतलब ये है कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो गमन करते हैं, गति करते हैं, मतलब चलना शुरू कर देते हैं इस त्वरण के वजह से, ठीक है। तो भाई अब इलेक्ट्रॉन्स तो इतने सारे हैं, तो करना क्या होगा हम लोगों को, उनका माध्य वेग निकालना पड़ेगा, तब जाके जो वेग मिलता है वो हमें अपवाह वेग के रूप में मिलता है। और इस अपवाह इलेक्ट्रॉन्स किसको मिलता है, ये इलेक्ट्रॉन्स को अपवाह वेग मिलता है। जब इलेक्ट्रॉन्स, अगर मान लो कि ये इलेक्ट्रॉन्स n संख्या में है, जिनको अपवाह वेग एवरेज वेलोसिटी v average मिला, ठीक है, n संख्या के इलेक्ट्रॉन्स को, ठीक है। तो यहां से हम लोगों को क्या प्राप्त हुई, विद्युत धारा प्राप्त हुई। क्या प्राप्त हुई, विद्युत धारा। मतलब ये समझ जाओ कि पूरी कहानी क्या हुई, पूरी कहानी में क्या हुआ, पूरी कहानी में ये हुआ कि जैसे ही हमने क्या किया, जैसे ही हम लोगों ने चालक तार में विभवांतर लगाया, ठीक है, विभवांतर लगाया तो हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त हुई आई, ठीक है। किसकी वजह से, अनुगमन वेग की वजह से, ठीक है। अनुगमन वेग, इसको अनुगमन वेग को जो माध्य वेग है हमारा, उसको हम लोग क्या करते हैं, वीडी से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, वीडी से प्रदर्शित करते हैं। ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं इसको अंग्रेजी में, क्योंकि जो उनको वेग प्राप्त होता है ना, उस मतलब गति करना जो शुरू करते हैं ना, उसको अंग्रेजी में बोलते हैं ड्रिफ्टिंग, इसीलिए इसको बोलते हैं drift velocity. D for drift, इसीलिए इसमें उसको स्मॉल we और डी से जो है इस तरीके से प्रदर्शित किया जाता है। अब वेग है तो वेग तो जाहिर सी बात है इसका मात्रक मीटर पर सेकंड ही होगा, जैसे होता है नॉर्मली वैसे ही मीटर पर सेकंड होता है। अब यहाँ पर जब हम विभवांतर लगाते हैं तो यहाँ पर जो एक इलेक्ट्रॉन का वेग होता है ना, अनुगमन वेग जिसको हम लोग बोल रहे हैं, वो 10 की घात -4 मीटर पर सेकंड का होता है, इस रेंज में होता है लगभग इसके आसपास। देखो पहले जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे तब उनका जो वेग था वो 10 की घात 5 मीटर पर सेकंड, इतना ज्यादा वेग था, परंतु गतिज ऊर्जा शून्य हो जाने के कारण, टक्कर के पश्चात शून्य हो जाने के कारण वो वापस पुनः नहीं चल पाते थे, पुनः नहीं चल पाते थे। जैसे ही हम विद्युत बल लगाते हैं वहां पर विभवांतर की वजह से विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ। देखो मैं लिख रही हूँ, विभवांतर दिए, विभवांतर की वजह से विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुआ और इस विद्युत क्षेत्र की वजह से क्या प्राप्त हुआ, विद्युत बल प्राप्त हुआ। इस विद्युत बल की वजह से क्या हुए, जो इलेक्ट्रॉन्स है वो त्वरित हुए, गति करना शुरू करे। त्वरण आया मतलब कि कुछ ना कुछ वेग होगा उसका, तभी उसको क्या मिला, त्वरण मिला। और इस त्वरित होने की वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, यहाँ पे ड्रिफ्ट वेलोसिटी प्राप्त होती है। और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के कारण ही आवेश गति करते हैं, जिसका रेंज ड्रिफ्ट वेलोसिटी का एक इलेक्ट्रॉन का ये रेंज जो है 10⁻⁴ मीटर पर सेकेंड होता है। और हमको क्या प्राप्त होती है, फाइनली विद्युत धारा प्राप्त होती है। इस विद्युत धारा के बारे में हम चैप्टर में पढ़ रहे हैं। तो ये जो सीक्वेंस मैंने आप लोगों को बना करके बताया है, इसको अच्छे से ध्यान रखना। अगर ये सीक्वेंस ध्यान रखोगे तो सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ जाएंगे। अगर अभी हम लोग अनुगमन वेग का सूत्र निकालेंगे, ठीक है, सूत्र का निगमन करेंगे तो यहाँ पर भी काम आएगा। कल की क्लास में हम जब ओम का नियम पढ़ेंगे तो वो यहाँ पर भी काम आएगा, क्योंकि ओम के नियम में हम रिलेशन पढ़ेंगे किसका, इस वी का, इस वी का और इस आई का। जितना हम लोग विभवांतर लगाते हैं उतना ही हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, समान अनुपात में, जितना हम लोग विभवांतर लगाते हैं उसके समान अनुपात में ही हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त होती है। अगर आप लोगों को विद्युत धारा जो है ज्यादा चाहिए, ठीक है, जैसे मान लो कि घरों में तो लगभग 5 एम्पियर का विद्युत धारा आता है, अगर आपको ज्यादा विद्युत धारा चाहिए, मान लो कमर्शियल प्लेस है, बड़ी इंडस्ट्री है, बड़े मशीन्स है, तो वहां पे अगर आपको ज्यादा विद्युत धारा की जरूरत हो तो हम लोगों को क्या करना पड़ता है, इस विभवांतर का मान जो है उसको बढ़ाना पड़ता है। तो जैसे ही विभवांतर का मान बढ़ेगा वैसे ही क्या बढ़ जाएगा, विद्युत धारा का मान भी बढ़ जाएगा। मतलब ये क्या होते हैं, एक दूसरे के समानुपाती होते हैं, ठीक है, एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। अब ये तो हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या क्या देखा था, विद्युत धारा इस तरीके से बह रही थी, ठीक है, और यहाँ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इस तरीके से बह रहे थे। इन इलेक्ट्रॉन्स को हम लोगों ने ड्रिफ्ट किया, ड्रिफ्ट वेलोसिटी प्राप्त हुई, जिसकी वजह से हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त होगी, ठीक है। और जैसे कि हम लोगों ने धारा घनत्व के बारे में भी पढ़ा था, तो धारा घनत्व की जो दिशा है वो बिल्कुल विद्युत धारा की दिशा में ही होती है। तो इन सारी दिशाओं को आपको समझना है। और जो विद्युत क्षेत्र की जो दिशा होती है, यहाँ पे विद्युत क्षेत्र भी लिख लो, तो विद्युत क्षेत्र भी जो है इस तरीके से ही दिशा में होते हैं। बस इलेक्ट्रॉन्स की जो दिशा है, इलेक्ट्रॉन्स की दिशा वो क्या होती है, इन सब के विपरीत होती है, ऋण से धन की तरफ। क्या होती है, इन सब के विपरीत ऋण से धन की तरफ होती है, ठीक है। तो भाई ये हम लोगों ने सबसे पहले यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की अनियमित गति देखी थी। जब जैसे ही हम लोगों ने क्या किया, विभवांतर लगाया, ठीक है, इसके विभवांतर के लगाने से क्या हो गया, ये इलेक्ट्रॉन जो है नियमित रूप से गति करने लग गया, ठीक है, नियमित रूप से गति करने लग गया, इधर उधर मोशन ना करके, रैंडम मोशन ना करके नियमित रूप से गति करने लग गया, और हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, ड्रिफ्ट वेलोसिटी प्राप्त हुई, ठीक है।
अब क्या करेंगे, माध्य वेग तो समझ लिए हम, ठीक है, माध्य वेग तो समझ लिए। अब हम लोग इसका सूत्र निकालेंगे। क्या करेंगे, इस ड्रिफ्ट वेलोसिटी का सूत्र निकालेंगे। तो ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो सूत्र है वो कैसे निकलेगा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का सूत्र, तो ये मैं आप लोगों को अब बताती हूँ, ठीक है। अब जैसे कि हम लोगों को यहाँ पे क्या प्राप्त हुआ था, एवरेज प्राप्त हुआ था V1 plus V2 plus V3, मतलब जितनी बार भी क्या हो रही है, गतिज ऊर्जा प्राप्त हो रही है जितनी बार भी, ठीक है। तो ये आपका क्या था, माध्य वेग, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। अब ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी अगर मान लो कि जैसे कोई विद्युत धारा है, ठीक है, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एक सेकंड में जितनी विद्युत धारा, एक सेकंड में किसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से जितना आवेश प्रवाहित होगा वह उसकी क्या कहलाती है, विद्युत धारा कहलाती है। तो अब मान लो कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की संख्या है, उसको हम लोग क्या मान लेते हैं, n, ठीक है। तो n electrons की संख्या, n electrons की संख्या जो है वो किसमें से प्राप्त होगी, एक जो चालक है इसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से। जैसे कि ये चालक तार का टुकड़ा हम लोगों ने लिया और यहां से मान लो कि मैं इसका क्षेत्रफल जो है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A ले रही हूं, ठीक। अब यहां से क्या हुआ, ये आवेश जो है इस तरीके से प्रवाहित हुआ, जाहिर सी बात है अनुप्रस्थ काट के बीच से ही प्रवाहित होगा, ठीक है। ये आवेश बना दिया मैंने, ठीक है, आवेश बना दिया, ठीक है। अब मान लो कि इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से क्या हो रहा है, n कितनी संख्या में, मतलब कि इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से एक सेकंड में n संख्या में गुजरने वाली गुजर रही है, ठीक है, आवेश जो है वो गुजर रहे हैं। इसका मतलब कुल आवेश कितना हो जाएगा, कुल आवेश हो जाएगा ne, क्योंकि n संख्या है, कितनी है इलेक्ट्रॉन्स की संख्या n है, तो यहाँ पे ne हो जाएगा, ठीक, Q बराबर ne। अब ये तो हो गया, ठीक। अब क्या होगा, अब क्या होगा सोचो जरा, अब क्या होगा। अब जाहिर सी बात है ये अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से जो है गुजर रहा है, तो मान लो कि इसका जो आयतन है हम मतलब कि इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से जो गुजर रहा है, ठीक है। अब इसमें क्या करें हम लोग, इसमें देख लेते हैं कि मान लो क्या भाई, क्या माने इसमें, मान लो कि इसके बेलन का आयतन, इस बेलन का आयतन हम लोगों को कैसे मिलेगा, ये हम लोगों का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो गया, ठीक है, और इस क्षेत्रफल से बह रहा है, ठीक है। तो अब हम लोगों को निकालना क्या है, हम लोगों को ये निकालना है कि कितना आवेश, ये तो ये निकाल लिए कितना आवेश बहेगा इस अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से और किस वेग से बहेगा, तो उसका वेग भी आ जाएगा यहाँ पर AVD, इस तरीके से होगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आवेश है वो I है, क्योंकि हम लोग किसमें बात कर रहे हैं, एक सेकंड के लिए बात कर रहे हैं, एक सेकंड में अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में कितनी विद्युत धारा बहेगी, तो I विद्युत धारा बहेगी जब उसमें से Q आवेश प्रवाहित हो रहे हैं एक सेकंड में, तो ठीक है। तो यहां से आप लोगों को ये रिलेशन मिल गया, I बराबर क्या मिल गया, NEAVD, ठीक है। तो यहां से आप लोगों का जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है वो क्या हो जाएगा, I बटे NEA, ठीक है, I बटे क्या हो जाएगा, NEA होगा कि नहीं, जल्दी से मेरे को एक बार कंफर्म करके बताओ, यही होगा कि नहीं, एक बार देख लेते हैं, देख लेते हैं एक बार जल्दी से फटाफट से। हाँ बिल्कुल यही होगा, ठीक है, यही होगा। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो आई और ए है, ठीक है, तो इस आई और ए के जगह में हम लोग क्या रख सकते हैं, VD बराबर I बटे, नहीं आई नहीं, ये क्या हो जाएगा, ये और ये आई बटे ए हमारे पास क्या था, इसको ऐसे ना लिख करके हम लोग इधर लिख लेते हैं, चूंकि हमको पता है कि धारा घनत्व J बराबर क्या होता है, I बटे A, ठीक है, और यहाँ पर ये हो जाएगा क्या, J बटे NE, ठीक है, तो आप इसको लिख सकते हो J बराबर NEVD। तो यहाँ पे हम लोगों को धारा घनत्व का सूत्र जो है ड्रिफ्ट वेलोसिटी के फॉर्म में भी मिल गया, ठीक है, और या फिर ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो सूत्र है वो धारा घनत्व के फॉर्म में भी मिल गया, ठीक है। तो ये जितने भी रूप है आप लोगों के, धारा घनत्व, विद्युत धारा, धारा घनत्व और अनुगमन वेग या फिर अपवाह वेग, तीन भौतिक राशियों के बारे में आज हम लोगों ने पढ़ा है। तो डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ रूप से आप लोग जो है इसको लिख सकते हो। एक अनुगमन वेग का फॉर्मूला आपको आगे चल के मैं बताऊंगी जब हम लोग प्रतिरोध के बारे में पढ़ेंगे तो, ठीक है, वो अलग टॉपिक है, अभी कवर नहीं करवा सकती क्योंकि अभी ओम का नियम पढ़ना बचा है, प्रतिरोध तथा प्रतिरोधकता पढ़ना बचा है। प्रतिरोध और प्रतिरोधकता पढ़ने के बाद आगे उसके बाद हम लोग अनुगमन वेग जो है मतलब प्रतिरोध से रिलेशन कैसे है, प्रतिरोध भी एक भौतिक राशि है तो उससे रिलेशन कैसे है वो उसको जो है हम लोग जब वो टॉपिक कवर कर लेंगे तब समझेंगे, ठीक है बेटा, इतना क्लियर है कि नहीं। और वैसे मैं ये अगर आप लोगों को बताना चाहूँ, I for Ila Kranti ma'am है आपकी, I for Ila Kranti ma'am, और इला क्रांति मैम के हस्बैंड का नाम है अमित, तो ए फॉर अमित, तो आई बटे ए, इला मैम बटे अमित सर जो है वो क्या दे रहे हैं आपको, धारा घनत्व दे रहे हैं। तो बिल्कुल अगर आप लोग चाहो तो ऐसे याद भी कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया भाई, बहुत सारी चीजें पढ़ ली आज हम लोगों ने, ठीक है, बिल्कुल यहां से स्टार्ट हुई थी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी और करंट इलेक्ट्रिसिटी, है ना, स्थिर विद्युत और विद्युत धारा, और बिल्कुल विद्युत धारा के बारे में हम लोगों ने पढ़ा। ये जो चालक है, आवेशित चालक, उच्च विभव निम्न विभव, ये तो हम लोगों ने पिछली क्लास में ही पढ़ लिया था, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर हम लोगों को विद्युत धारा समझ में आ गया, विद्युत धारा समझ लिया, उसका मात्रक, विमा, अदिश राशि, सदिश राशि, ये अदिश क्यों है, ये क्लैरिटी बहुत जरूरी है। और बिल्कुल मतलब धारा की दिशा जो है इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा में होती है, क्योंकि आवेश एक्चुअल में जो बहते हैं इलेक्ट्रॉन्स फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मुक्त अवस्था में रहते हैं, इसलिए इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है, प्रोटॉनों का प्रवाह नहीं होता, क्योंकि वो तो अपने नाभिक के साथ बंधे रहते हैं। पर होता क्या है, जैसे ही इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होता है तो वो अपनी जगह को खाली करके छोड़ के चला जाता है, तो यहाँ पे जो है क्या खाली जगह क्रिएट हो जाती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, होल कहते हैं, और ये धन आवेशित हो जाता है, ये जो जगह है वो क्या हो जाता है, धन आवेशित हो जाता है, ठीक है। तो इस वजह से हम लोगों ने ये आगे के डायग्राम्स में ये सारी चीजें देखी थी। ये देखो, ये धनावेश वाला और ये ऋणावेश वाला, और ये विद्युत परिपथ में हम लोगों ने देख लिया था, ठीक है, विद्युत परिपथ में देख लिया था। और किस तरीके से कोई भी यंत्र हम लोगों को विद्युत धारा कितना जरूरी है, विद्युत धारा आप लोग पढ़ पा रहे हो, मैं बोल पा रही हूँ, इस क्लास में लाइट जल रही है, सारी की सारी किसकी वजह से हो रही है, विद्युत धारा की वजह से हो रही है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इजी परिपथ है, ये याद रखना। आगे आप लोगों को इतने बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स परिपथ मिलने वाले हैं कि आप लोगों का सिर चकरा जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल इन सब चीजों का आप लोगों को ध्यान में रखना है। और धारा घनत्व भी मैंने आप लोगों को बता दिया। और ये अनुगमन वेग या अपवाह वेग, अनुप्रस्थ का ये जो है काफी ज्यादा मतलब कि लोगों को परेशान करता है, नहीं बच्चों को परेशान करता है, हमारे बच्चों को। पर I hope कि मैंने आप लोगों को बहुत ही सरल तरीके से बताने की कोशिश करी है, तो आप लोगों को जरूर समझ में आया होगा। आया कि नहीं आया समझ में जल्दी से मुझे बता दो, ठीक है। आया कि नहीं आया समझ में जल्दी से बताओ। जैसे कि यहाँ पे ये बल्ब है, ठीक है, बल्ब में ये क्या होता है, कॉन्टेक्ट पॉइंट होता है यहाँ पर, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं हम लोग, विभवांतर देते हैं, मतलब मान लो कि बैटरी लगा दी मैंने यहाँ पे, धन और ऋण की क्या लगा दी, एक बैटरी लगा दी, बैटरी लगा दी। अब बैटरी की वजह से क्या होगा यहाँ पर, बैटरी की वजह से इनको विभवांतर मिलेगा, ठीक है। विभवांतर की वजह से इनको क्या मिलेगा, विद्युत क्षेत्र प्राप्त होगा, जिसकी वजह से विद्युत बल आएगा, और इस विद्युत बल की वजह से क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो त्वरित होंगे, ठीक है। और इस त्वरण की वजह से हम लोगों को क्या मिला था, अनुगमन वेग या अपवाह वेग मिला था, जिसकी वजह से क्या होगा, इस बल्ब में विद्युत धारा बहेगी। और जैसे ही बल्ब में विद्युत धारा बहेगी स्विच ऑन करने से, ठीक है, जब हम लोग विद्युत बल लगाएंगे विभवांतर, तो यहाँ पे बल्ब जो है आपको जलती हुई यहाँ पे प्राप्त होगी, ठीक है। तो ये सारे कॉन्सेप्ट हम लोगों ने आज पढ़ लिए, ठीक। अब वैसे यहाँ पर ये चीज मैं ऑलरेडी आपको समझा चुकी हूँ, एक बार फिर से समझा देती हूँ इस डायग्राम में। जैसे कि यहाँ पर जो है ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A है, ठीक है, और ये छोटा सा हिस्सा मैंने तार जो आप लोगों को लेकर के बताया, तो इसका आयतन वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम क्या हो गया आपका AVD dt, ठीक है, जो लिखा हुआ है वहां पर, ठीक। तो यहाँ पे ये इसका आयतन हो गया। जैसे कि अगर आप घनत्व की बात करोगे तो घनत्व का सूत्र हम लोग क्या पढ़ रहे थे, द्रव्यमान बटे आयतन, ठीक है। तो यहां से द्रव्यमान आपका क्या हो गया, द्रव्यमान जो आवेश है वो आपका द्रव्यमान हो गया, और ये क्या हो गया बटे आयतन, और ये AVD dt, ठीक है। और ये स्मॉल समय का है, छोटे से समय का है, तो इसको हम लोग हटा सकते हैं, ठीक है। ये I AVD यही मिला था ना हम लोगों को पहले, देख लेते हैं एक बार। आई बटे NEA मिला था, है ना, NEA क्या मिला था यहाँ पे, VD, VD बराबर J बटे NE मिला था, है ना। VD बराबर J बटे NE, ठीक है। तो यहां पर कितना आवेश बह रहा है, VD बराबर J बटे NE, है ना, यही प्राप्त हुआ था हम लोगों को। अगर J बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, NE और VD, ठीक है। कोई बात नहीं, इसको वैसे उतना ज्यादा समझने की जरूरत भी नहीं है, आप लोग आगे बढ़ सकते हो बिल्कुल। आयतन यहाँ पे वैसे हम लोगों को आगे चल के जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे क्या प्रतिरोध के कारण जब यहाँ पर रिलेशन देखेंगे तब हम लोग इसको समझ लेंगे, ठीक ठीक है। जॉर्ज साइमन ओम, इन्होंने हम लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट नियम दिया। ये नियम क्या कहलाता है, जैसे कि अभी अभी आप लोगों ने अनुगमन वेग के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो अनुगमन वेग के बारे में जब आप लोगों ने पढ़ा तो वहां पे आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने क्या किया, चालक के दोनों सिरों पर विभवांतर लगाया। विभवांतर मतलब कि एक तरफ धनात्मक आवेश, एक तरफ ऋणात्मक, एक तरफ धनात्मक विभव, एक तरफ ऋणात्मक विभव, जिसकी वजह से एक तरफ धनात्मक आवेश जा रहा है, एक तरफ ऋणात्मक आवेश जा रहा है, ठीक है। अब हम लोगों ने विभवांतर तो लगा दिया। अब जब भी विभवांतर लगता है, ठीक है, जब भी विभवांतर लगता है तो याद करो, कल मैंने आप लोगों को जब विद्युत धारा के बारे में बताया था तो एक डायग्राम आप लोगों को बताया था जिसमें एक धनात्मक चालक गोला था, एक जो है ऋणात्मक चालक गोला था। इसको मैंने क्या करके बताया था, बीच में इसको तार से जोड़ दिया था। मैंने क्या किया था, बीच में मैंने तार से जोड़ दिया था, क्योंकि यहाँ पे विभव में अंतर है, ठीक है। तो विभव में अंतर होने की वजह से क्या होंगे, यहाँ पर आवेश जो है स्थानांतरित होंगे, विभव जो है उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ गति करेगा। आवेशों की गति क्या होगी, यहाँ पे आवेश भी क्या होंगे, स्थानांतरित होंगे, जब तक कि दोनों का विभवांतर बराबर, विभव जो है दोनों का बराबर ना हो जाए। इसका मतलब क्या हुआ कि जहां पर भी विभवांतर होगा, ठीक है, तो उनके बीच में क्या होगा, आवेशों का स्थानांतरण होगा, मतलब आवेश जो है वो बहने लगेंगे। आवेशों के बहने के कारण प्रति एकांक समय में कितने आवेश बहते हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त हो रही थी, विद्युत धारा प्राप्त हो रही थी, ठीक है। तो यहां पर ध्यान देना, ओम के नियम में जॉर्ज साइमन ओम जी ने क्या बताया कि यहां पर जब चालक के दोनों सिरों पर, ठीक है, जैसे कि ये चालक तार है, ठीक है, ये क्या है, चालक तार है, इसके दोनों सिरों पर क्या है, इसके दोनों सिरों पर विभवांतर अगर हम लोग आरोपित करते हैं, ठीक है, तो होगा क्या, ये विभवांतर होगा V बराबर V1 minus V2, ठीक है, क्या होगा ये विभवांतर V बराबर V1 minus V2। तो इस विभवांतर के कारण इस चालक तार में क्या प्रवाहित होगी, धारा प्रवाहित होगी, और ये धारा जो है वो क्या होगी, इस विभवांतर के समानुपाती होगी। यही क्या कहलाता है, ओम का नियम कहलाता है। पर इसमें कुछ शर्तें होती है। शर्त क्या होती है, शर्त ये होती है कि इसकी जो भौतिक मतलब कि इसमें जो भौतिक राशियां हैं, भौतिक राशियां जैसे कि मतलब कि भौतिक स्थितियां बोल सकते हो, ठीक है, भौतिक स्थिति, ताप, दाब, ये सारी चीजें जो है क्या होनी चाहिए, भौतिक स्थिति जो है वो नियत होनी चाहिए। मतलब कि लंबाई में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए चालक तार के, इसके द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, और इस चालक तार के ताप में, दाब में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। इसका मतलब भौतिक स्थितियां अगर नियत रहती है तो क्या होता है कि जो इस चालक तार के सिरों पर लगाया गया विभवांतर है वो समानुपाती होता है इस चालक तार से बहने वाली धारा के, ठीक है। अब कोई अगर मतलब मान लो कि आपसे आगे चल के कभी भी पूछेगा तो होता क्या है, जनरली बच्चे ये बोलते हैं कि V is directly proportional to I, या फिर V समानुपाती होता है I के, यही ओम का नियम है। पड़ेगा मार अगर ऐसा बोलोगे तो। सीधी बात बता रही हूँ, क्या बता रही हूँ सीधी बात कि चालक तार हम लोगों ने लिया, एक धारावाही चालक तार के दोनों सिरों पर हम लोगों ने क्या आरोपित किया, विभवांतर आरोपित किया। अब क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर विभवांतर लगाया तो विभव में अंतर होने की वजह से क्या होगा, यहाँ पर आवेश जो है एक जगह से दूसरी जगह, मतलब उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ क्या होंगे, स्थानांतरित होंगे, ठीक है, जिसके कारण किया गया कार्य आप लोगों का विभव कहलाता है। ये सब हम लोगों ने मतलब स्थिर विद्युत विभव में पढ़ लिया था। पर यहां पर देखो भाई, याद दिलाती हूं, कंफ्यूज मत हो जाना, इसका मतलब ये नहीं है सारी चीजें इसलिए याद दिलाती हूं क्योंकि रिलेट करके पढ़ना है, ऐसा कुछ भी पढ़ा था आप लोगों ने। पर यहाँ पे आपको क्या समझना है, यहाँ पे सिर्फ आपको इतना ही समझना है कि दोनों सिरों पर जो हम लोग विभवांतर आरोपित कर रहे हैं, जिसकी वजह से आवेग को, जिसकी वजह से क्या होगी, इस चालक तार में धारा प्रवाहित होगी, ठीक है, और ये जो धारा प्रवाहित हो रही है ये क्या होगी, विभवांतर के समानुपाती होगी, ठीक है, किसके समानुपाती होगी, विभवांतर के समानुपाती होगी। यही ओम का नियम है। यहाँ पे धारा विभवांतर मतलब कि I is directly proportional to V, ऐसा मत लिखना कभी भी, क्योंकि हमेशा जो है विभवांतर होता है समानुपाती किसके, धारा के, क्योंकि हम लोग विभव लगाते हैं, विभव लगाने की वजह से धारा प्रवाहित होती है, ठीक है, विभवांतर लगाने की वजह से धारा प्रवाहित होती है। और विभवांतर का मान अगर हम लोग बढ़ाते हैं तो क्योंकि ये दोनों क्या है, समान अनुपात में होते हैं, इसलिए जैसे जैसे हम लोग विभवांतर बढ़ाते हैं वैसे वैसे धारा भी बढ़ती है। अगर हम लोगों को धारा को घटाना है तो धारा को घटाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, विभवांतर को अगर हम घटा देंगे तो हमारी तार की जो विद्युत धारा है वो भी घट जाएगी। तो कितनी धारा का मान चाहिए, ये इस तरह से हम कम ज्यादा कर सकते हैं। तो इसको समझ लेना, इसको इस तरीके से क्रॉस करके लिख लो। इसलिए नहीं लिखा जाता क्योंकि विभवांतर आरोपित करने के परिणाम स्वरूप हमको विद्युत धारा मिल रही है, ठीक है, तो इसलिए हमेशा हम इस रूप में ही लिखते हैं। कभी कभी कंफ्यूज कर सकता है आप लोगों को अगर ऑप्शंस में दिया हो तो इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। अब ओम का नियम जो हम लोगों ने पढ़ा, इसमें हम लोगों ने पढ़ा, क्या पढ़ा कि जो विभवांतर होता है वो समानुपाती होता है विद्युत धारा के, मतलब कि ये विभवांतर क्या होता है, एक तार के दो सिरों पर लगाते हैं हम लोग, दोनों सिरों पर क्या लगाते हैं, विभवांतर लगाते हैं, जो समानुपाती होता है इस तार से बहने वाली धारा के, बशर्ते क्या होती है, भौतिक स्थितियां जो है वो नियत होनी चाहिए, कोई भी बदलाव नहीं होना चाहिए तब।
अब हम क्या कर सकते हैं, यहां से समानुपाती का चिन्ह हटा सकते हैं। जैसा ही हम क्या करेंगे, समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो हम लोगों को यहां पर क्या मिलेगा, एक नियतांक। क्या मिलेगा, एक नियतांक। इस नियतांक को हम लोग कहते हैं क्या, प्रतिरोध। ठीक है, प्रतिरोध। इस नियतांक को हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं हम लोग इस नियतांक को, प्रतिरोध कहते हैं। तो प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के बारे में भी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। इसके बाद पहले ओम का नियम हम पूरा कर लेते हैं। ठीक है, पर यहां पर यह ध्यान रखना है कि तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। ठीक है, भौतिक राशियों में मैंने वैसे बहुत सारी चीजें बताई, पर तापमान में परिवर्तन नहीं होगा, परिवर्तन ना हो, ठीक है, तभी क्या होगा, ये नियत रूप में होगा, मतलब तभी क्या होगा, R जो है वो नियत होगा, क्योंकि तापमान में परिवर्तन के साथ साथ प्रतिरोध का मान भी बदल सकता है। इस वजह से क्योंकि हम लोग यहाँ पर प्रतिरोध को एक नियतांक के रूप में, मतलब कि एक फिक्स वैल्यू के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर यह कंडीशन बहुत जरूरी है कि तापमान में बिल्कुल भी कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर तापमान में परिवर्तन हुआ तो प्रतिरोध का मान तापमान में परिवर्तन के अनुसार जो है वो बदल जाएगा, जिससे यह एक नियत वैल्यू नहीं रह पाएगी। ठीक है, तो ये कंडीशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल सभी को क्लियर है गाइस, बिल्कुल नोट कर सकते हो आप लोग जो भी मैंने यहां पर आप लोगों को लिखाया है, जल्दी से फटाफट से क्विकली नोट कर लो आप लोग। ठीक है, नोट कर लिया आप लोगों ने। अब ओम का नियम तो हम लोगों ने पढ़ लिया, ओम का नियम हम लोगों ने पढ़ लिया। हम लोगों को क्या मिला, ओम के नियम से मिला क्या, V equals to RI। ठीक है, तो इस V equals to RI को इस तरीके से हम तीन रूप में लिख सकते हैं। आप लोग देख सकते हो, ये बढ़िया सा ब्लॉक बना सकते हो। यहाँ पे क्या है, V equals to RI या फिर IR, एक ही मतलब है। ठीक है, तो या तो हम लोग विभवांतर अगर हम लोगों को कैलकुलेट करना हो तो ये इस्तेमाल करेंगे, अगर हम लोगों को विद्युत धारा कैलकुलेट करना हो तो V by R रख देंगे, I बराबर V by R। और अगर हम लोगों को प्रतिरोध कैलकुलेट करना हो तो R बराबर V बटे I, और ये वैल्यू तो क्या होती है, फिक्स होती है, जहां पर फिक्स होती है वहीं पर ओम का नियम लगेगा। अगर प्रतिरोध का मान बदला तो वहां पर ओम का नियम भी लागू नहीं होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि तापमान में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलो सभी को क्लियर है गाइस, सभी को क्लियर। बढ़िया सा डायग्राम बना लो, लिख सकते हैं आप लोग। ये तीनों जो चीजें हैं आप लोगों को बहुत ज्यादा, अगर जब भी विद्युत परिपथ की बात होती है या विद्युत की बात होती है तो वहां पर ये चीज आपको बहुत ज्यादा कॉमनली इस्तेमाल होगी। ठीक है, तो लिख सकते हो तीनों को। हो गया, डन, आगे बढ़े। चलो भाई आगे बढ़ते हैं।
तो अब ओम के नियम के अनुसार जो भी मैंने आप लोगों को समझाया उसकी परिभाषाएं आप लोगों को यहाँ पर लिखी हुई है, आप लोग नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बिल्कुल मैं साइड हो जाती हूँ, जो भी मैंने समझाया बिल्कुल वही सारी चीजें हैं। चालक की भौतिक अवस्थाएं जैसे कि लंबाई, क्षेत्रफल, आयतन, ताप, दाब इत्यादि जो है क्या रहना चाहिए, अपरिवर्तित होना चाहिए। मतलब कि कैसा होना चाहिए, नियत होना चाहिए। अपरिवर्तित मतलब कि नियत होना चाहिए। तो चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर, क्या चालक के सिरों पर आरोपित विभवांतर क्या होता है, इससे बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। ठीक है, समानुपाती होता है। या तो फिर ऐसा भी यहां पर ऐसा लिखा गया है कि इसका जो अनुपात है वो नियत होता है। नियत मतलब कि प्रतिरोध, प्रतिरोध की जो हम बात कर रहे हैं ये, ठीक है। तो दोनों ही रूप में आप सब लिख सकते हो। ओम के नियम के अनुसार नियत ताप पर एक चालक से गुजरने वाली धारा, एक चालक से गुजरने वाली धारा चालक पर विभवांतर के समानुपाती होता है, मतलब कि V समानुपाती होता है I के। ठीक है, अब हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पर 1 ओम चालक के प्रतिरोध की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो प्रतिरोध है आप लोगों का, ये जो है इसका जो मात्रक होता है वो होता है क्या, ओम। ठीक है, मात्रक क्या होता है, ओम होता है। तो 1 ओम चालक का प्रतिरोध को हम लोग इस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि इस चालक में से 1 एम्पियर के धारा प्रवाहित होने मतलब कि होने देता है कब, जब हम लोग दोनों चालक तार के सिरों के मध्य ये जो विभवांतर अगर 1 वोल्ट का लगाएं, ठीक है, तो उसमें से जो विद्युत धारा है अगर 1 एम्पियर की प्रवाहित होती है, ठीक है, तो हमारा जो प्रतिरोध होगा वो क्या होगा, 1 ओम का प्रतिरोध होगा। इसका मतलब ये है 1 ओम बराबर 1 वोल्ट का विभवांतर हम लोगों ने लगाया, जिसकी वजह से 1 एम्पियर की धारा बही, तो हम लोगों को प्रतिरोध क्या होगा उसका, 1 ओम का प्रतिरोध होगा। तो जस्ट ये परिभाषा है समझने के लिए, 1-2 नंबर में बोर्ड के एग्जाम में पूछ सकता है। बाकी मेन आप लोगों को कॉन्सेप्ट जो याद रखना है दिमाग में वो ये है समानुपाती वाला और ये नियत वाला। ठीक है, और ये मात्रक आप याद रख सकते हैं, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, ओम होता है। क्या होता है प्रतिरोध का मात्रक, ओम। ठीक है, अब वैसे तो विभवांतर का मात्रक आपका होता है क्या, वोल्ट, और धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर। ठीक है, तो प्रतिरोध का मात्रक वोल्ट पर एम्पियर आप लिख सकते हो, वोल्ट पर एम्पियर भी लिख सकते हो, या फिर वोल्ट पर एम्पियर या ओम। अब ओम क्यों लिख रहे हैं, ओम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि अब जॉर्ज साइमन ओम साइंटिस्ट ने ये नियम दिया, तो बहुत सारे मात्रक ऐसे होते हैं जो साइंटिस्ट के नाम पर रखे दिए जाते हैं। ठीक है, सभी को क्लियर है, ओके ग्रेट। तो अब हम बात करेंगे मतलब कि जो हम लोगों ने ओम का नियम पढ़ा, जिसमें हम लोगों ने दो चीजों का संबंध देखा, किसके किसके बीच का संबंध देखा, विभवांतर और चालक तार के सिरों पर लगाने वाला विभवांतर और उनसे बहने वाली धारा के बीच का संबंध देखा। क्या देखा ओम के नियम के अनुसार कि दोनों ही क्या होता है, मतलब विभवांतर समानुपाती होता है बहने वाली धारा के, या फिर विभवांतर और विभवांतर और धारा का अनुपात होता है वो फिक्स होता है, नियत होता है, जिसको हम लोग प्रतिरोध कहते हैं। इसका मात्रक क्या होता है, ओम या फिर वोल्ट पर एम्पियर। ये अभी हम लोगों ने समझा, ठीक है। अब जाहिर सी बात है समान अनुपाती है, ठीक है, समान अनुपाती है, इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, विभव का मान बढ़ा रहे हैं, वैसे वैसे क्या बढ़ेगा, धारा का मान बढ़ेगा, ठीक है। तभी तो इन दोनों का अनुपात क्या रहेगा, समान रहेगा। जितना विभव में हम लोग बढ़ोतरी करेंगे उतना ही क्या होगा, इस विद्युत धारा में भी बढ़ोतरी होगा, इतना कि उनका अनुपात नियत रहे, आर का मान फिक्स रहे, अनुपात क्या रहे, नियत रहे, या फिर आर का मान फिक्स रहे, इतना, ठीक है, ठीक। तो अब इनके बीच में ग्राफ भी बनेगा, तो ये ग्राफ कैसा होगा देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पर दो अक्ष ले लेते हैं। ये हो गया हम लोगों का क्या, मान लो कि ये विभव हो गया और ये क्या हो गया, आपकी विद्युत धारा होगी, ठीक है। तो जैसे जैसे हम क्या करेंगे, विभव का मान बढ़ाएंगे तो समान अनुपात में होने की वजह से क्या बढ़ेगा, विभवांतर बढ़ाने से विद्युत धारा का मान भी बढ़ेगा, विभवांतर बढ़ाने से विद्युत धारा का मान बढ़ेगा। तो मान लो जैसे कि पहले तो 0 पर है, बाद में क्या हुआ, 1 वोल्ट में हुआ, ठीक है। तो यहां पर भी समान अनुपात में मान लो कि क्या हुआ, समान अनुपात में ये इस बिंदु पर मिला, ठीक है, कहां पर मिला, ये इस बिंदु पर, ठीक, तो ये लाइन हो गई, ठीक। उसके बाद मान लो कि यहां पहुंचे, ठीक है, तो ये बिंदु मिला, दोनों का ये कॉमन बिंदु, ठीक है, तो ये बिंदु हुआ, ये बिंदु हुआ, ठीक है, समान अनुपात में बढ़ रहा है भाई, देख लो। अब उसके बाद यहां पहुंचे, फिर यहां पहुंचे, ठीक है, तो क्या हुआ, ये इस बिंदु पर गया, ठीक है। तो इस तरीके से समान अनुपात में बढ़ते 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 हम लोगों को विभव, विभवांतर और धारा के बीच में ग्राफ प्राप्त होता है। ये जो ग्राफ मिल रहा है ये कैसा है, रैखिक है, ठीक है, कैसी है, सरल रेखा है, एक रैखिक है, ठीक है। ग्राफ कैसा है, रैखिक है, जिसको हम लोग सरल रेखा भी बोलते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो मतलब कि ये जो हम लोगों को मिल रहा है ग्राफ, ये क्या है, हमारा प्रतिरोध है, जिसका मान क्या है, फिक्स है। मतलब कि विभव बढ़ रहा है तो धारा भी बढ़ रही है। रैखिक होने का मतलब क्या हुआ, रैखिक होने का मतलब ये हुआ कि हम लोगों का जो प्रतिरोध है इसका मान नियत है या फिर फिक्स है, तो ये होना चाहिए। अगर ये होगा तभी ओम के नियम का पालन करेगा, अगर ऐसा नहीं होगा तो ओम के नियम का पालन नहीं होगा, ठीक है, ओम के नियम का पालन नहीं होगा। जहां पर भी अरैखिक मिला वहां पर ओम का नियम लागू नहीं होगा। तो ज्यादातर जो ओम का नियम है वो धात्विक वस्तुओं के लिए लागू होता है। किसके लिए, शुद्ध धातु के लिए। किसके लिए लागू होता है, शुद्ध धातु के लिए लागू होता है। और जहां पर शुद्ध धातु नहीं होता वहां पर ओम का नियम भी नहीं लगता, क्योंकि वहां पर जो प्रतिरोध है हम लोगों को रैखिक मिलेगा नहीं, है ना। और भौतिक राशियां जैसे कि तापमान, ताप और दाब, ये सारी चीजें भी कैसी होनी चाहिए, नियत होनी चाहिए। चलो भाई फटाफट से नोट कर लो, बना लो ग्राफ, जल्दी से क्विकली ग्राफ बना लो।
जल्दी क्विकली। अब भाई आप लोगों के मन में ये सवाल भी आ सकता है कि मैम क्या यहां पर V और यहां पर I हो सकता है, ऐसा हम लोग ग्राफ बना सकते हैं क्या? ठीक है, यहां पर I जो है ये एम्पियर में था पहले तो, और यहां पर ये किस में था, वोल्ट में था। पर ऐसा भी हो सकता है कि वहां पर वोल्ट और यहां पर एम्पियर हो सकता है क्या? तो हाँ भाई हो सकता है, सिंपल है, ग्राफ आप लोगों को बनाना है, सिंपली आप लोग ग्राफ ड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि मेजरमेंट करोगे, मान लो कि आप लोगों के पास कोई इंस्ट्रूमेंट है, कोई मीटर है विभवांतर और धारा को नापने का, ठीक है। तो पहले हम लोगों ने क्या बनाया था, हाँ ऐसा बनाया था, ठीक। तो इसको हम लोग ऐसा भी बना सकते हैं, ठीक है। तो होगा क्या, जैसे जैसे यहाँ पर विभव के मान में बढ़ोतरी होगी वैसे वैसे विद्युत धारा बढ़ती जाएगी, विभव का मान बढ़ेगा, विद्युत धारा का मान बढ़ते जाएगा, और ग्राफ तो हम लोगों को कैसा मिलेगा, सरल रेखा ही मिलेगा। ये सरल रेखा जो रैखिक है वो क्या है, प्रतिरोध है। मतलब कि यहाँ पर जो ढाल है, यहाँ पर इस ग्राफ का जो ढाल है वो क्या है, प्रतिरोध का मान होता है। और वैसे थोड़ा ग्राफिकल चीजों के बारे में आप लोगों ने ऑलरेडी ज्यामिति में अपने मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में 10वीं में पढ़ा ही होगा, I am sure आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों के बीच ग्राफ जैसा भी ड्रॉ करे प्राप्त क्या होगा हम लोगों को, सरल रेखा ही प्राप्त होगी, ठीक है, सरल रेखा भी प्राप्त होगी। दोनों तरीके से बना सकते हैं, दोनों सही तरीका है, ठीक है। अब हम बात करेंगे ओम के नियम के सीमाओं के बारे में। किसके बारे में? ओम के नियम की सीमाओं के बारे में। तो भाई देखो, सबसे पहले तो मैंने ये बता दिया था कि भौतिक स्थितियां जैसे कि ताप, दाब, लंबाई, द्रव्यमान, ये सब नियत होना चाहिए। तो ये तो सबसे बड़ा लिमिटेशन है, अगर नियत नहीं रहा तो ओम का नियम वहां पर लागू नहीं होगा। तो मैं ऑलरेडी आप लोगों के लिए लेकर के आई हूं, वन बाय वन हम लोग सारे मतलब सीमाओं यानी कि लिमिटेशंस को यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या क्या लिमिटेशंस होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या बोल रहा है कि ओम के नियम में समीकरण हम लोगों को क्या मिला, V equals to IR मिला। यह प्रकृति का क्या है, मूल नियम नहीं है, ठीक है, मूल नियम नहीं है क्योंकि इसमें कंडीशन है, ठीक है। क्या है इसमें, कंडीशन है, ठीक है। तो ये हर जगह जो है सही होगा ऐसा जरूरी नहीं है। तो मैंने आप लोगों को साफ साफ बता दिया था कि हर स्थिति में ये लागू नहीं होगा, इसकी जो कंडीशन है वो अगर फुलफिल करेगी, ठीक है, तो तभी जो है ओम का नियम लागू होगा, ठीक है। कई स्थितियों में समीकरण क्या हो जाते हैं, असफल हो जाते हैं, ठीक है, ये तो हम लोगों ने समझ लिया है, ठीक है। कहां कहां पर असफल होते हैं तो देख लेते हैं। ओम का नियम केवल धात्विक चालकों पर ही लागू होता है, ऑलरेडी मैंने बता दिया है, धातु पर लागू होता है। ओम के नियम की सीमाएं यह है कि भौतिक स्थिति स्थिर रहे, जैसे कि ताप, दाब आदि, ये सब भी मैंने आप लोगों को समझा दिया है। एक बार क्विकली हम देख सकते हैं, चालक में खिंचाव या विकृति ना हो, ठीक है। अगर खिंचाव या विकृति हुई इसका मतलब लंबाई में परिवर्तन हो जाएगा, भौतिक स्थिति बदल जाएगी, ओम का नियम लागू नहीं होगा। ये लिमिटेशंस है।
धारा में परिवर्तन सिर्फ विभवांतर पर ही निर्भर नहीं करता, विभवांतर के चिन्ह पर भी निर्भर करता है। इसका मतलब हो गया कि जैसे कि हमने क्या किया, दोनों सिरों पर क्या लगाया, विभवांतर लगाया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है यार, यहाँ पर हम लोगों ने चिन्ह भी तो देखा ही था, ठीक है। तो जो विद्युत धारा है वो धन से ऋण की तरफ बहती है, ठीक है, धन से ऋण की तरफ बहती है। अगर हम लोग इधर माइनस लगाएं, इधर प्लस लगाएं, तो होगा क्या, धारा की दिशा बदल जाएगी, धन से ऋण की तरफ हो जाएगी, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ हो जाएगी, धारा का मान यहाँ पे बदल जाएगा। तो यही बोल रहा है कि यहाँ पर केवल और केवल विभवांतर के परिमाण पर निर्भर नहीं करता, बल्कि उसके चिन्ह पर भी निर्भर करता है। धारा का दिशा क्या हो जाता है, बदल जाता है। अब ये सारी चीजें आप लोगों की जो है, जब आप लोग आगे पढ़ोगे अर्धचालक के बारे में, 14वें अध्याय में हम लोग पढ़ते हैं सेमीकंडक्टर physics, अर्धचालक के बारे में, तो वहां पर जो है ये चीज को अच्छे से समझा जाता है। वहां पे ओम का नियम काम नहीं करता है। यही आपको बता रहा है कि ये इसका लिमिटेशंस है, सीमा है कि कहां तक भाई, एक हद तक ही ओम का नियम लागू होगा, ये यूनिवर्सल लॉ नहीं है, ठीक है। जैसे कि गुरुत्वाकर्षण जो है वो यूनिवर्सल लॉ है, वो सब जगह लागू होता है, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, यहाँ पर ओम का नियम बिल्कुल भी यूनिवर्सल लॉ नहीं है, सब जगह लागू नहीं होता। जब धात्विक चालक के सिरों पर विभवांतर आरोपित किया जाता है तो धारा में परिवर्तन अरैखिक भी आ सकता है, ठीक है। इसका मतलब ये बोल रहा है कि धातु में जो है क्या बोलना चाहिए, ओम का नियम तो लागू होता है, पर कभी कभी ये सरल रेखा ना होकर थोड़ा सा हल्का सा टिल्ट होकर के भी, मतलब एग्जैक्टली सरल रेखा ना मिलकर के हल्का सा थोड़ा सा परिवर्तन भी हो सकता है, क्योंकि मतलब एकदम हर चीज आदर्श रूप में नहीं प्राप्त होगा, हल्का सा कुछ हो सकता है, उसको कंसिडर कर लेते हैं धात्विक चालकों में भी, ठीक है। तो हल्का सा कुछ जो है डिफरेंस आ सकता है, बट एकदम अरैखिक नहीं होगा, वो रैखिक जैसा लगभग सिमिलर काइंड ऑफ होगा, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ऊंचा नीचा चलाएंगे, ठीक है, ओके ओके। तो थायरिस्टर, अब थायरिस्टर जो है एक प्रकार का यंत्र है, इसके बारे में आप आगे जाके पढ़ोगे, पर आप यहाँ पे एक नाम जान सकते हो कि थायरिस्टर है एक प्रकार का यंत्र है, जहां पर हम लोग क्या करते हैं, अगर उसके लिए VI graph खींचते हैं तो रैखिक हमको प्राप्त नहीं होता। ओम का नियम वहां पर लगता है, पर वो एकदम से अरैखिक ना होकर हल्का बहुत थोड़ा बहुत सरल रेखा से थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो जाता है, तो ये इसकी सीमा है, तो उसको हम लोग कंसिडर करके चलते हैं, ठीक है। तो ये सारा चीज हो गया। तो अब मैं वापस से मतलब ओम का नियम, ओम के नियम की सीमाएं हम लोगों ने देख ली, पर ओम का नियम जो मैंने आप लोगों को समझाया है इसको मैं अनुगमन वेग या अपवाह वेग के कॉन्सेप्ट से थोड़ा सा रिलेट करके आप लोगों को बताना चाहूंगी। थोड़ा नए तरीके से यहाँ पर मैं समझा रही हूँ, इसलिए आपको ध्यान देना है। कल ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ इस चीज को, पर फिर भी आज फिर से समझा रही हूँ, ठीक है। मतलब कि पूरा डेप्थ में आपको समझा रही हूँ, एकदम जीरो से डेप्थ में मैं आपको क्या कर रही हूँ, समझा रही हूँ। तो हम लोगों ने ओम के नियम में क्या पढ़ा था कि हम क्या करते हैं, एक चालक तार का टुकड़ा लेते हैं, उनके दोनों सिरों पर क्या लगाते हैं, विभवांतर लगाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, इस चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है और जो विभवांतर है वो विद्युत धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है। कल की क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, विद्युत धारा के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने ये देखा था कि आवेशों के प्रवाह के वजह से क्या मिलता है हम लोगों को, आवेशों के प्रवाह की वजह से हम लोगों को विद्युत धारा प्रवाहित होकर के मिलती है। और जो आवेश प्रवाहित होते हैं वो कौन से आवेश प्रवाहित होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होते हैं। क्या प्रवाहित होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स है वो मुक्त रूप में पाए जाते हैं, क्योंकि उनका रासायनिक बंध बाह्य कक्षाओं में होने के कारण कमजोर बंध से बंधा होता है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या करते हैं, गति करते हैं। उनकी गति इतनी ज्यादा तेज होती है, ठीक है, जिसकी वजह से वो क्या करते हैं, एक दूसरे की गतिज ऊर्जा को जो है कैंसल आउट कर देते हैं। पर जब हम क्या करते हैं, इस तरीके से विभवांतर यहां पर लगाते हैं, तो विभवांतर लगाने की वजह से क्या होता है कि ये जो चालक तार के इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है, ये चालक तार के जो इलेक्ट्रॉन्स है ये विभवांतर आरोपित करने की वजह से विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आ जाते हैं, ठीक है। किसके प्रभाव क्षेत्र में आ जाते हैं, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आ जाते हैं। और क्योंकि जब ये विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आ जाते हैं, ठीक है, तो जैसे जैसे ये बहुत तेज गतिशील होने के कारण 10 की घात 5 मीटर पर सेकंड की गति में होने के कारण ये एक दूसरे की गतिज ऊर्जा को कैंसल आउट करने के बाद जैसे ही जीरो होते हैं, पुनः इस विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में आने के कारण इन पर क्या अप्लाई हो जाता है, विद्युत बल लग जाता है, और ये विद्युत बल पुनः इनको गतिज ऊर्जा प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है, पुनः इनको गतिज ऊर्जा प्रदान करता है। गतिज ऊर्जा प्रदान किया मतलब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन जो है क्या हो गए, त्वरित हो गए, और त्वरित हुए इसका मतलब क्या होगा, कुछ ना कुछ उनको वेग प्राप्त होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, त्वरण आएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ वेग प्राप्त होगा जिसकी वजह से क्या आएगा, त्वरण आएगा। तो ये तो मैंने किसी एक इलेक्ट्रॉन के लिए बताया, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन के लिए बताया कि उसको क्या प्राप्त होगा, त्वरण प्राप्त होगा, ठीक है। तो इसी तरीके से होता क्या है, जैसे कि प्रति मीटर क्यूब 10 की घात 29 इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं। इसका मतलब बहुत सारी संख्या, एन संख्या मान लेते हैं। क्या करते हैं हम लोग, एन संख्या मान लेते हैं। अगर एन इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है, तो सबको क्या होगा, ये जो विद्युत बल है, विद्युत प्रभाव, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आने पर हर इलेक्ट्रॉन को विद्युत बल देगा, ठीक है। विद्युत बल की वजह से हर इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, त्वरित होंगे। तो हर इलेक्ट्रॉन त्वरित होंगे तो हर इलेक्ट्रॉन का कुछ ना कुछ वेग होगा। बहुत सारे एन संख्या में इलेक्ट्रॉन है तो एन संख्या में इनके क्या होंगे, वेग होंगे। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इनका माध्य वेग निकालना पड़ेगा। ये माध्य वेग ही क्या कहलाता है हम लोगों का, अनुगमन वेग कहलाता है। ये मैंने ऑलरेडी आप लोगों को समझा दिया है। एन लिख देती हूं यहां पर, VNN, ठीक है। माध्य वेग ही क्या कहलाता है, अनुगमन वेग कहलाता है। अब जैसे ही अनुगमन वेग प्राप्त हुआ इलेक्ट्रॉन्स को, तो यहां पर क्या हुआ कि जो एन संख्या के इलेक्ट्रॉन्स है, एन संख्या के इलेक्ट्रॉन्स ऋण से धन की तरफ गति करने लगे और यहाँ पर अपनी जगह को छोड़कर जब वो गति करते हैं तो वहां पे क्या क्रिएट हो जाते हैं, होल क्रिएट हो जाते हैं, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को कल ही बता दिया था। इस तरीके से होल क्रिएट हो जाते हैं। तो होल्स जो है वो धन से ऋण की तरफ जा रहे हैं ऐसा प्रतीत होता है। एक्चुअल में गति कौन करता है, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ऋण से धन की तरफ गति करते हैं और इन इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह जो है इस तरीके से हो जाती है जैसे कि कोई परेड कर रहा हो। तो अभी अभी 15 अगस्त गया है, आप सबने परेड जरूर देखा होगा। तो परेड, इस परेड की तरह इलेक्ट्रॉन्स जो है एक के पीछे एक लाइन से गति करने लग जाते हैं, क्योंकि वो प्रभाव क्षेत्र में आ गए, किसके, विद्युत क्षेत्र के, जिसकी वजह से उनको विद्युत बल मिला, जिन्होंने क्या किया, इलेक्ट्रॉन्स को त्वरित किया। किनको त्वरित किया, इलेक्ट्रॉन्स को त्वरित किया। इन इलेक्ट्रॉन्स को क्या प्राप्त हुआ, अब अगर अभी मैं एक इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रही थी, अब मैं सारे इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रही हूं, तो उनको क्या प्राप्त हुआ, जो है अनुगमन के लिए वेग प्राप्त हुआ, जिसको हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी कहते हैं। और इस ड्रिफ्ट वेलोसिटी की वजह से इलेक्ट्रॉन्स में क्या हुई, इलेक्ट्रॉन्स की गति हुई, और इलेक्ट्रॉन्स की गति के फलस्वरूप हम लोगों को क्या प्राप्त हुई, विद्युत धारा प्राप्त हुई। क्या प्राप्त हुई, विद्युत धारा प्राप्त हुई। तो यहाँ पे ध्यान से समझना, यहाँ पे कहानी शुरू हुई थी कहां से, विभवांतर से, और खत्म कहां पर हुई, धारा पर। तो ये रिलेशन हम लोगों को क्या देता है, ओम का नियम, V समानुपाती होता है I E के। जितना हम विभवांतर बढ़ाएंगे विद्युत क्षेत्र का मान उतना ही बढ़ेगा, उतना ही विद्युत बल का मान बढ़ेगा, उतना ज्यादा त्वरित होगा कौन, इलेक्ट्रॉन्स। और जितना ज्यादा त्वरित होगा उसका जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी, अनुगमन वेग है, उतना ही ज्यादा बढ़ते जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स की गति बढ़ती जाएगी, जिसकी वजह से विद्युत धारा का मान भी बढ़ जाएगा। बस यही उद्देश्य था पूरा डीप में कॉन्सेप्ट को समझाने का। रिलेट कर दिया मैंने शुरू से लेकर आखिरी तक, जो भी अभी तक हम लोगों ने इस चैप्टर में पढ़ा है, 2 लेक्चर्स में पढ़ा है, पूरा करके दिखा दिया आप लोगों को ओम का नियम। सभी को क्लियर है, समझ में आया? बिल्कुल मैं साइड हो जाती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। भाई मजा आया कि नहीं, सबको कमेंट्स करके बताना है। उम्मीद करती हूँ कि ये चीज आप लोगों ने कभी ध्यान नहीं दिया होगा और इस तरीके से आपने शायद कभी ना पढ़ा हो, पर मेरी कोशिश यही रहती है कि एकदम सरल करके हर चीज को, एकदम सरल करके हर चीज को मैं आप लोगों को डीप में बताऊं, यही मेरी कोशिश रहती है। ठीक है, चलो लिख लिया आप लोगों ने, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो, है ना। चलो भाई, चलो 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 चलो, हम लोगों ने ओम का नियम पढ़ लिया, ओम के नियम की सीमाएं पढ़ ली, VI graph पढ़ लिया और आज और कल की क्लास को रिलेट भी कर लिया। अब हम बात करेंगे प्रतिरोध तथा प्रतिरोधकता के बारे में बात करेंगे। तो ओम के नियम से हम लोगों को क्या मिला, विभवांतर और धारा का अनुपात मिला, जो कैसा होता है, नियत होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। इसका मतलब ताप भी यहाँ पर क्या होगा, प्रतिरोध नियत है। इसका मतलब यहाँ पर भौतिक राशियां तो बहुत सारी नियत होनी चाहिए, पर ताप को हम लोग इसलिए ज्यादा फोकस करते हैं क्योंकि अगर ताप के मान में बदलाव हुआ तो प्रतिरोध का मान भी क्या है, घटता है या बढ़ता है। धातु के केस में बढ़ता है, अधातु क्या बोलना चाहिए, अर्धचालक के केस में घटता है। तो उसको भी मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी, पर पहले पहले यहां पर समझ लेते हैं थोड़ा किसको, प्रतिरोध को। तो भाई यहाँ पर जो प्रतिरोध होता है, जैसे कि ये क्या है, ये मान लो हमारा धारावाही चालक तार है, ठीक है, ये धारावाही चालक तार है। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने क्या किया, कोई विभवांतर लगाया जिसकी वजह से यहाँ पे क्या हुई, विद्युत धारा प्रवाहित हुई। इसकी लंबाई क्या होगी, यहाँ पे इसकी कुछ ना कुछ लेंथ होगी, लंबाई जो है क्या होगी, फिक्स होगी, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि भौतिक परिस्थितियां जो है वो नियत होनी चाहिए, लंबाई है वो वहां पे फिक्स होनी चाहिए, क्योंकि तभी आर का मान जो है वो फिक्स होगा। पर यहाँ पर जो हमारा आर का मान है, लंबाई के बदलने से आर का मान बदलता है, तापमान के बदलने से आर का मान बदलता है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल बदलने से आर का मान बदलता है। इसका मतलब जो है आर किस किस पर निर्भर करता है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे लंबाई की। तो धारावाही चालक तार की लंबाई में अगर परिवर्तन आए, ठीक है, तो हम लोगों का जो है प्रतिरोध बदल जाएगा। इसीलिए तो हम लोग इसको क्या करते हैं, ओम के नियम में फिक्स मानते हैं। पर अब हम सिर्फ और सिर्फ प्रतिरोध पढ़ रहे हैं, तो प्रतिरोध के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा फोकस करके देखो। तो भाई सबसे पहले हम लोगों ने देखा, सबसे पहले क्या देखा कि जो हमारा प्रतिरोध है वो किस पर निर्भर करता है, चालक तार की लंबाई पर निर्भर करता है। लंबाई बढ़ती है, लंबाई बढ़ती है तो प्रतिरोध का मान बढ़ता है, ठीक है। और दूसरा किस पर निर्भर करता है, तो ये है क्या, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। ये है क्या, धारावाही चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। इस क्षेत्रफल पर भी निर्भर करता है, पर ये क्या होता है, इस क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। क्या होता है, क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब यह है कि अगर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ा तो क्या हो जाएगा, प्रतिरोध का मान कम हो जाएगा। अगर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम हुआ तो प्रतिरोध का मान बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इन दो भौतिक राशियों पर निर्भर करता है। जब हम समीकरण 1 और 2 को क्या कर लेते हैं, मिला लेते हैं, तो मिलाने से हम लोगों को प्रतिरोध जो है वो प्राप्त होता है क्या, आर समानुपाती होता है क्या, L/A के। ये हो गया हमारा क्या, समीकरण 3। समझ में आया? दोनों इक्वेशंस को हम लोगों ने मर्ज कर दिया, मिला दिया, कुछ भी नहीं किया इसके अलावा, ठीक। अब यहाँ पे फिर से हम क्या करेंगे, समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे। तो यहां पर हम लोगों को यहां पर भी एक नियतांक मिलता है जिसको हम क्या बोलते हैं, रो, L/A, ठीक है। यहां पर जो है ये जो रो है ये प्रतिरोध नियतांक है। इस प्रतिरोध नियतांक को हम लोग क्या बोलते हैं, रो, ठीक है, रो, या फिर हिंदी में लिख सकते हैं इसको क्या बोलते हैं, रो। हो सकता है कि इस भौतिक राशि के बारे में आप लोगों ने पहली बार देखा। कभी कभी घनत्व को भी रो से प्रदर्शित किया जाता है। आप लोगों ने जब 11th में पढ़ा होगा तो वहां पे आप लोगों ने घनत्व को रो से प्रदर्शित किया होगा। पर यहाँ पर विद्युत के केस में हम लोग क्या करते हैं, प्रतिरोधकता बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसको, प्रतिरोधकता बोलते हैं, या फिर इसको विशिष्ट प्रतिरोध भी बोलते हैं, प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध। तो भाई इन सब की परिभाषा भी हम देखेंगे, पर पहले समझ लेते हैं, ठीक है। विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक है, प्रतिरोधकता या फिर विशिष्ट प्रतिरोध। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के बारे में देखा, ठीक है। प्रतिरोध के बारे में हम लोगों ने ये इक्वेशन निकाला, तो ये इक्वेशन हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये वाला इक्वेशन बिल्कुल बॉक्स बना लो, बहुत ज्यादा काम आने वाला है। इक्वेशन नंबर 4 हो गया। और यहाँ पर आप लोगों को एक नई भौतिक राशि मिली, नियतांक मिला, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता कहते हैं। देखो प्रतिरोध और प्रतिरोधकता, अब प्रतिरोध और प्रतिरोधकता क्या है ये तो हमने समझ लिया, पर इसका थोड़ा रोल भी समझ लेते हैं, ठीक है। क्या रोल होता है इसका धारावाही चालक तार में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर R बराबर हम लोगों को रो L by A मिल गया, ठीक है। अब इसका रोल क्या होता है, इस रोल को भी समझ लेते हैं। तो भाई इसका रोल मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, नाम से यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। प्रतिरोध मतलब ये एक विरोधी है, किसका विरोधी है, धारा का विरोधी है, ठीक है। तो ये जो हमारी आई धारा है, तो इसके लिए इसका रोल क्या होता है, जो प्रतिरोध या फिर जो प्रतिरोधकता होती है, इनका मान जितना ज्यादा होता है, ठीक है, इनका मान जितना ज्यादा होता है उतना विद्युत धारा का मान क्या होता है, कम होता है। यानी कि ये प्रतिरोध और प्रतिरोधकता चालक तार में बहने वाली धारा का विरोध करते हैं, बाधा है ये, ठीक है, बाधक है, विरोधक है, ठीक है। इसीलिए अगर आपको अच्छा खासा धारा बहाना है वहां पर, तो वहां पे प्रतिरोध का मान आप कम कर सकते हो। और जहां पे क्या कर सकते हो, आपको मतलब कि प्रतिरोध ज्यादा, मतलब कि जहां पे आप लोगों को क्या चाहिए, विद्युत धारा कम चाहिए, तो वहां पे प्रतिरोध के मान को बढ़ा सकते हैं। अब प्रतिरोध के मान को कम करने के लिए और प्रतिरोध के मान को बढ़ाने के लिए इनका संयोजन करके भी हम जो है बिना आकृति में परिवर्तन किए कर सकते हैं। इसको हम पढ़ेंगे आगे की क्लास में, तो अभी उस पर चर्चा नहीं करेंगे, पर इतना समझ जाओ कि ये जो प्रतिरोध और प्रतिरोधकता है दोनों ही क्या है, विद्युत धारा के विरोधी है, ये बाधक है, धारा को बहने से क्या करते हैं, रोकते हैं, धारा के बहाव का विरोध करते हैं, ठीक है। तो यही क्या है, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता दोनों अलग अलग भौतिक राशि है, ठीक है। ये समझना है आपको, क्योंकि प्रतिरोध हम लोगों को यहाँ पर ओम के नियम से मिला था और प्रतिरोधकता हम लोगों को कहां से मिला, यहां से। जब हम लोगों ने प्रतिरोध में समानुपाती चिन्ह हटाया तो यहाँ पे हम लोगों को मिली क्या, प्रतिरोधकता, ठीक है। क्या मिली, प्रतिरोधकता। जल्दी से फटाफट से नोट कर लो भाई, नोट कर लो बिल्कुल। यहाँ पे नोट आप कर रहे हो तो यहाँ पे ध्यान देना है कि इसका जो आप लोगों का मात्रक होता है वो क्या होता है, ओम या फिर वोल्ट पर एम्पियर। और यहाँ पर ये जो प्रतिरोधकता है इसके मात्रक की भी हम बात करेंगे, पहले नोट कर लो, एक काम करो पहले नोट कर लो, फिर हम बात करेंगे प्रतिरोधकता की, ठीक है। प्रतिरोध की बात कर ली हम लोगों ने, प्रतिरोधकता की बात करेंगे, ठीक है, हो गया नोट। चलो तो भाई प्रतिरोधकता, आप जैसे प्रतिरोध R बराबर रो L by A, यहां से हम लोगों को एक नियतांक मिला जिसको हम लोग विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता कहते हैं। रो बराबर हम लिख सकते हैं क्या, RA बटे L, ठीक है। रो बराबर हम क्या लिख सकते हैं, RA बटे L, ठीक लिख सकते हैं। तो ये जो प्रतिरोधकता है इसका मान भी क्या होता है, फिक्स होता है। इसको हर मटेरियल के लिए फिक्स कर दिया जाता है टेम्परेचर के हिसाब से, क्योंकि टेम्परेचर के साथ साथ इसका मान भी बदलेगा। तो जैसे कि मान लो कि किसी मटेरियल का टेम्परेचर 0 डिग्री टेम्परेचर है, ठीक है, तो उस 0 डिग्री टेम्परेचर के लिए रो की वैल्यू फिक्स होती है, ठीक है। और मान लो कि 20 डिग्री टेम्परेचर है, तो उस 20 डिग्री टेम्परेचर के लिए भी क्या होती है, किसी भी मटेरियल की जो प्रतिरोधकता है, किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता है, उसका मान फिक्स होता है। तो इसके लिए हम लोग एक चार्ट देखेंगे, आप लोगों की एनसीईआरटी की बुक में भी दिया हुआ है वो चार्ट, यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करके समझा दूंगी, पर पहले हम लोग यहाँ पर प्रतिरोधकता को और अच्छे से समझ लेते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि प्रतिरोधकता जो है, तार की लंबाई और ये मतलब ये सारी चीजें क्या होती है, ये सारी मान जो है फिक्स होती है। तब जब ये प्रतिरोधकता के लिए क्या होगी, लंबाई, क्षेत्रफल, ये सारी चीजें कैसी होनी चाहिए, फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले तो इसके मात्रक की बात कर लेते हैं। मात्रक क्या होगा इसका, मात्रक क्या होगा, मात्रक क्या हो सकता है इसका, जल्दी से फटाफट से क्या होगा भाई इसका मात्रक। अब प्रतिरोध का मात्रक हम लोगों ने पढ़ा है ओम, ठीक है, और क्षेत्रफल का मात्रक होगा क्या, मीटर स्क्वायर, और लंबाई का मात्रक होगा क्या, मीटर, क्या होगा, मीटर। हाँ, तो भाई यहां से एक एम और एक एम कैंसिल हो जाएगा और इसका जो मात्रक है, इसका मात्रक है वो क्या आ जाएगा, ओम मीटर, ठीक है। तो ये ओम मीटर जो है ये आपकी क्या है, प्रतिरोधकता का मात्रक है। किसका मात्रक है, प्रतिरोधकता का मात्रक है, ठीक है। ये हो गया और ये प्रतिरोधकता का मात्रक निकल गया। और इसकी विमा आप लोग डायरेक्टली लिख सकते हो यहाँ पर, क्योंकि वैसे तो आपको इसकी विमा मतलब सबसे पहले तो आप लोगों को प्रतिरोध की विमा निकालनी पड़ेगी। यहाँ पर प्रतिरोध की विमा आप लोगों को कहाँ से निकालनी पड़ेगी, V by I से। किससे निकालनी पड़ेगी, V by I से निकालनी पड़ेगी। और वहां से आप प्रतिरोध की विमा निकाल सकते हो, निकाल लो भाई। ये क्या होता है, एम्पियर में होता है। और वोल्ट का विमा कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगा, तो थोड़ा बहुत काम आप लोगों को भी करना है। विमा आप लोग निकालना, इसको मैं बिल्कुल स्किप कर रही हूँ। मात्रक और विमा ये सब आप लोग पढ़ चुके हो बिल्कुल, ये सब आप लोगों को निकालना है। चाहो तो मैं आप लोगों को यहाँ पर प्रतिरोधकता की जो विमा है वो मैं यहाँ पे नोट करवा देती हूँ। क्या आएगा, ML की घात 3, ML की घात 3 और T minus 3 और A की घात -2। क्या सही है, एक बार चेक कर लेते हैं भाई, चेक कर लेते हैं। तो बिल्कुल हाँ, हमने चेक कर लिया, सही है। प्रतिरोधकता का मात्रक क्या, विमा, ठीक है, किसकी विमा है ये, प्रतिरोधकता की विमा मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए लिख दी है, लिख दी है भाई, लिख दी है, नोट कर लो, नोट कर लो। वैसे ज्यादातर प्रतिरोधकता की ही विमा पूछी जाती है, इसलिए मैंने आप लोगों को यहाँ पर जो है नोट करवा दिया। यहाँ पे क्या करवा दिया, नोट करवा दिया, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये दोनों ही मान क्या होते हैं, एक नियतांक होते हैं, नियत होते हैं पर्टिकुलर कंडीशंस में, कि तापमान अगर स्थिर हो, ठीक है। तो होता क्या है एक्चुअली, जैसे कि तापमान अगर मान लो कि बदला, ठीक है, अगर मान लो कि बदला तो फिर क्या हो जाएगा, वही ओम का नियम लागू नहीं होगा, वहां पर ओम के नियम की सीमाएं हो जाएंगी, ठीक है। तो होता क्या है, ताप का जैसे ताप जैसे ही हम लोग क्या करते हैं, टेम्परेचर को हम लोग क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, इंक्रीज। देखो ये जो है इंक्रीज है, ये डिक्रीज है, तो इस तरीके से मैं हमेशा शॉर्टकट में यूज करती हूँ, तो ध्यान रखना है। अगर हम लोग क्या करते हैं, तापमान बढ़ाते हैं तो धातु के केस में, ठीक है, धातु के केस में, क्योंकि हम लोग अभी चालक तार के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है, अधातु के केस में या फिर सेमीकंडक्टर मतलब कि अर्धचालक के केस में अलग होता है, ठीक है, अर्धचालक के केस में अलग होता है, तो बिल्कुल इसको समझना है। तो क्या होगा, तापमान बढ़ेगा तो यहाँ पे प्रतिरोध का मान भी बढ़ेगा, और क्या होती है, तापमान बढ़ने से प्रतिरोधकता भी बढ़ती है। तो यहाँ पर मैं तापमान बढ़ने के कारण जब प्रतिरोधकता बढ़ती है, इसका सूत्र आप लोगों के लिए लिखवा देती हूँ। ये सूत्र आता है आप लोगों को सॉल्व करने के लिए, जब यहाँ पर जो है ओम का नियम पर यहाँ पे लागू नहीं होता तापमान बढ़ने से, पर यहाँ पे सूत्र आप लिख सकते हो अल्फा T minus T naught, ठीक है, T minus T naught, ये सूत्र आप लोग नोट कर सकते हो। इसको मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। यहाँ पर रो टी जो है ये प्रतिरोधकता है कब, जब टेम्परेचर क्या होता है, जब टेम्परेचर टी होता है तब, ठीक है। रो नॉट है प्रतिरोधकता कब, जब टेम्परेचर जो है वो कितना है, टेम्परेचर जो है जीरो टेम्परेचर पर है, 0 डिग्री टेम्परेचर पर है। तो बिल्कुल इसका चार्ट भी दिया हुआ है। आप लोग जो है जब तापमान में बदलाव होता है, जैसे कि मान लो कि तापमान जो है 20 डिग्री से 50 डिग्री हो गया, एक एग्जांपल के लिए बताऊं, ठीक है, या फिर 0 डिग्री से 30 डिग्री हो गया, तो पर्टिकुलर हम लोगों को 0 डिग्री पे प्रतिरोधकता का मान फिक्स्ड चार्ट हम लोगों के पास होता है, ठीक है। जितना भी तापमान में परिवर्तन हुआ उस केस में आप लोगों की प्रतिरोधकता में क्या बदलाव होगा या फिर प्रतिरोध में क्या बदलाव होगा, इस सूत्र से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से हम लोग ये सूत्र को जो है प्रतिरोध के लिए भी लिख सकते हैं। किसके लिए लिख सकते हैं, प्रतिरोध के लिए भी लिख सकते हैं। RT बराबर R naught 1 धन अल्फा T minus T naught. तो जल्दी से फटाफट से यह सूत्र लिख लो, ठीक है, ये सूत्र लिख लो जल्दी से फटाफट से। यहाँ पे आप लोगों को अल्फा दिख रहा है, ठीक है, क्या दिख रहा है, अल्फा दिख रहा है, ठीक है। इसको बोलते हैं प्रतिरोधकता ताप गुणांक। क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता ताप गुणांक, ठीक है। यह भी जैसे कि आप लोगों ने घर्षण गुणांक 11th में पढ़ा होगा, वैसे ही यहाँ पर प्रतिरोधकता ताप गुणांक है, ठीक है, जिसका मान वैल्यू फिक्स्ड होता है। ये अगर न्यूमेरिकल आएगा तो क्वेश्चन में आप लोगों को प्रतिरोधकता ताप गुणांक का मान दिया होगा, और ये जो प्रतिरोधकता ताप गुणांक है धातु के लिए, धात्विक वस्तुओं के लिए क्या होता है, धात्विक वस्तुओं के लिए धनात्मक होता है, और जो अर्धचालक होते हैं उनके लिए कैसा होता है, अर्धचालक के लिए ये जो है ऋणात्मक होता है। कैसा होता है, ऋणात्मक होता है। इसका कहने का मतलब मैं जल्दी से समझा देती हूँ, पहले फटाफट नोट कर लो, फटाफट नोट कर लो जल्दी से भाई।
धनात्मक प्रतिरोधकता गुणांक और ऋणात्मक प्रतिरोधकता गुणांक का मतलब क्या होगा? तो धनात्मक प्रतिरोधकता गुणांक का मतलब होता है कि तापमान बढ़ाने से प्रतिरोध का मान बढ़ता है, यानी कि प्रतिरोधकता भी क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है। और ऋणात्मक ताप गुणांक का मतलब ये होता है तापमान बढ़ाने से प्रतिरोध का मान कम होता है और प्रतिरोधकता भी कम होती है, मतलब कि धारा का विरोध कम होगा, मतलब धारा बढ़ेगी ऋणात्मक ताप गुणांक के केस में, ठीक है। तो ये होता है आप लोगों के धात्विक शुद्ध धातु के लिए या फिर धात्विक वस्तुओं के लिए, शुद्ध धातु के लिए या फिर धात्विक वस्तुओं के लिए, ये होता है आप लोगों के अर्धचालक के लिए, ठीक है, अर्धचालक के लिए होता है। ऐसा क्यों होता है ये भी मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। होता क्या है कि तापमान बढ़ाने से क्या होता है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, इनकी संख्या जो है बढ़ती है, ठीक है, इनकी संख्या बढ़ती है। तो धातु में ऑलरेडी फ्री इलेक्ट्रॉन्स सफिशिएंट मात्रा में होता है, ठीक है, तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बहुत ज्यादा बढ़ने की वजह से क्या हो जाता है पता है, टक्कर ज्यादा हो जाने की वजह से धारा को बहने में बाधा आती है। क्या होती है, धारा को बहने में बाधा आती है। इसका मतलब क्या हो जाता है, प्रतिरोध जो है बढ़ जाता है और प्रतिरोधकता भी क्या हो जाती है, तापमान बढ़ने से बढ़ जाती है। और यहाँ पे कंपन भी होता है, धात्विक वस्तुओं में जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज्यादा गति करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, उनके अंदर में कंपन भी होता है। तो ये ड्रॉबैक है, ठीक है। इस वजह से धात्विक वस्तुओं में अगर तापमान बढ़ा तो यहाँ पे प्रतिरोध बढ़ता है और प्रतिरोध बढ़ने की वजह से क्या हो जाती है, जो विद्युत धारा के बहाव में बाधा है वो ज्यादा हो जाती है और विद्युत धारा का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जबकि अर्धचालक के केस में जस्ट उल्टा होता है। इसमें क्या होता है, हम लोग तापमान को बढ़ाते हैं, तापमान को बढ़ाते हैं ताकि अर्धचालक में विद्युत धारा प्रवाहित हो सके, क्योंकि अर्धचालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है। हम लोगों को अर्धचालक में चालकता लाने के लिए, धारा बहाने के लिए मुक्त इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं। क्या चाहिए होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, जैसे ही हम लोग तापमान बढ़ाते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे, ठीक है। क्या होंगे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे। फ्री इलेक्ट्रॉन्स के बढ़ने की वजह से क्या होगा, धारा जो है, धारा को बहने के लिए यहाँ पर फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित होने लगेंगे, जिससे विद्युत धारा बहती है। और तापमान बढ़ने से क्या होता है, प्रतिरोध और प्रतिरोधकता जो है अर्धचालक के केस में कम होती है। इसलिए वहां पे जो हम लोग प्रतिरोधकता ताप गुणांक होता है वो हमारा कैसा होता है, ऋणात्मक, और धातु के केस में धनात्मक। तो बहुत डीप में कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को बता दिया है। ये प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता जो मैंने अभी अभी आप लोगों को सूत्र लिखाया, ये सूत्र ही आप लोगों का क्या है, ये वाला सूत्र, ये प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता। आप लोग ऊपर हेडिंग डाल सकते हो क्या, प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता, ठीक है। तो लिख सकते हो ये सूत्र, एक बार फिर से लिख दे रही हूं आप लोगों के लिए, पर आप लोगों को एकदम अच्छे से ध्यान में रखना है इसको, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेम आप लोग किसके लिए लिख सकते हो, प्रतिरोध के लिए भी लिख सकते हो, ये आता है न्यूमेरिकल, डेफिनेटली पूछा जाता है, ठीक है। तो मैं धातु के केस में लिख रही हूँ, धातु और अर्धचालक के केस में अलग अलग होता है। जनरली आप लोगों को धातु के लिए ही पूछेगा क्योंकि विद्युत धारा में आप चालक धातु के बारे में पढ़ रहे हो, ठीक है। प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता, ठीक है। ये जो ग्राफ मैं आप लोगों को यहाँ पर, मतलब सॉरी जो टेबल मैं आप लोगों को बता रही हूँ, बिल्कुल एनसीईआरटी की बुक में ये टेबल आप लोगों का गिवन है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि प्रतिरोधकता का मान 0 डिग्री टेम्परेचर पर जो है वो क्या होता है, फिक्स्ड होता है, और इसके लिए जो ताप गुणांक का मान होता है अल्फा, ये भी फिक्स्ड होता है। तो अगर न्यूमेरिकल आएगा तो 0 डिग्री टेम्परेचर पर आप लोगों को प्रतिरोधकता प्रश्न में गिवन होगा, मतलब रो नॉट का वैल्यू गिवन होगा और अल्फा का मान गिवन होगा, ठीक है। अगर धातु है तो धनात्मक होगा वहां पे, अगर अधातु है तो अल्फा क्या होगा वहां पे, ऋणात्मक होगा। इसके नीचे का चार्ट आप कंटिन्यू जो है बुक में देख सकते हो, मैं पूरा चार्ट नहीं लाई हूं, टेबल समझाना मेरा उद्देश्य था, बाकी आप खुद देख सकते हो, उसको याद नहीं रखना है आप लोगों को, वैल्यू क्वेश्चन में गिवन रहेगी, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे जस्ट समझ लेते हैं, जैसे कि चांदी, तांबा और एल्यूमिनियम, तीन के लिए बस समझते हैं। तो ये क्या है, हमारे चालक हैं, ठीक है, धातु के चालक हैं। तो अगर 0 डिग्री टेम्परेचर है तो इनका रो नॉट जो है क्या होता है, ये जो है ये फिक्स होता है, और इन रो नॉट्स के लिए इनका जो ताप गुणांक है ये वैल्यू भी क्या होती है, फिक्स्ड होती है। ठीक इसी तरीके से आप लोग अर्धचालक और अधातु के लिए भी टेबल देखोगे अपनी बुक में, तो अर्धचालक के लिए ये ताप गुणांक आप लोगों को ऋणात्मक दिया होगा और ये प्रतिरोधकता का मान फिक्स्ड वैल्यू भी टेबल में आपको गिवन होगा। देख लोगे पक्का, देख लेना भाई, देख लेना, हाँ देख लेना। चलो ओके, तो फिर ये प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता जो भी मैंने एक्सप्लेन किया है उसी पर बेस्ड ये थ्योरी है। स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये आप खुद से पढ़ सकते हो। जस्ट मैंने जो भी एक्सप्लेन किया है वही एक्सप्लेनेशन गिवन है। ये आपके पॉइंट्स आप लोग बिल्कुल रीड करके आना है। हो सके तो नेक्स्ट क्लास में मैं एक्सप्लेन कर दूंगी, पर बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं, उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आपको पता होने चाहिए, क्या होने चाहिए आपको पता होने चाहिए, इसलिए ये एक्सप्लेनेशन आप जल्दी से फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो भाई। ले लिया स्क्रीनशॉट? ओके, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। चलो ओके। सो भाई यहां पर देख सकते हो आप लोग कि जो हम लोगों ने प्रतिरोध पढ़ा है, जितना हम लोग तापमान बढ़ाते हैं उसके अनुसार प्रतिरोध यहाँ पर बढ़ता जाता है। ये धातु के केस में आप लोगों को दिया हुआ है, बिल्कुल सरल रेखा प्राप्त होती है, जैसे कि हम लोगों ने VI graph पढ़ा वैसे ही ये प्रतिरोध और तापमान के बीच का ग्राफ है। जितना ज्यादा हम यहाँ पे तापमान बढ़ाएंगे उतना ज्यादा क्या बढ़ते जाता है, प्रतिरोध बढ़ता जाता है। क्या बढ़ता जाता है, प्रतिरोध बढ़ता जाता है। तो ये रिलेशन होता है प्रतिरोध और तापमान के बीच में, और इसीलिए हम लोगों को ओम के नियम जहां पे लागू होते हैं वहां पे तापमान को क्या करना पड़ता है, नियत रखना पड़ता है, ताकि हम लोगों को प्रतिरोध जो है एक नियतांक के रूप में प्राप्त हो। ठीक है, उसी से रिलेटेड ये आगे के पॉइंट्स है 6 and 7 point, बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पढ़ के आ जाना गाइस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इसीलिए इसको एक्सप्लेन करने में हम बहुत ज्यादा टाइम नहीं ले रहे हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। तो भाई चालक है, चालक में जितनी ज्यादा उसकी विद्युत धारा प्रवाहित होने की पॉसिबिलिटी होगी, है ना, कि मतलब जैसे कि मान लो कि तुमको मैंने एक तार दिया, ठीक है, उस तार में जितना अच्छा, जितने अच्छे से बिना बाधा के, है ना, धारा अगर प्रवाहित हो पा रही है। अब जैसे कि मान लो कि तुमको लाइफ में कुछ करना है, करियर में कुछ करना है, तो होता क्या है कि सबका किस्मत अलग होता है, अपना इंसान अपना जो भाग्य है वो खुद बनाता है अपने कर्मों से। अगर उसके कर्म अच्छे रहेंगे तो उसका भाग्य अपना अच्छा रहेगा, ठीक है। तो किसी और को दोष देने के बजाय खुद के कर्म सुधारने चाहिए। और फिलहाल हम बात करते हैं चालकता की। तो जैसे विद्युत धारा किसी तार में प्रवाहित होती है, तो अगर किसी चालक तार में प्रतिरोध मतलब बाधाएं अगर कम हो तो अच्छे से विद्युत धारा प्रवाहित हो पाएगी, और जितने अच्छे से विद्युत धारा प्रवाहित हो पाएगी वो उसका मतलब ये होगा कि उसकी चालकता उतनी ही अच्छी है। उसका मतलब क्या होगा कि उसकी चालकता उतनी ही अच्छी है, मतलब कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, स्मूथली जो है हमारी विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो स्मूथली विद्युत धारा प्रवाहित कब होगी? जब उस चालक तार की चालकता अधिक होगी, और चालकता अधिक होगी इसका मतलब बाधा कम आ रही है, मतलब कि प्रतिरोध हमारा कम है। क्या है हमारा? मतलब कि प्रतिरोध हमारा कम है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी चालकता है, क्या है, जो हमारी चालकता है, ठीक है, चालकता है अधिक होगी। कि कब अधिक होगी? जब उसमें आसानी से विद्युत धारा प्रवाहित हो पा रही है। आसानी से विद्युत धारा प्रवाहित कब हो पाएगी? जब उसका विरोधी कम होगा, मतलब कि प्रतिरोध कम होगा। मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो हमारी चालकता है वो क्या होगी, सीधे सीधे समानुपाती होगी किसके, प्रतिरोध की। तो अगर हमारा क्या होगा, अगर हमारा प्रतिरोध कम होगा उसका मतलब होगा कि हमारा चालकता जो है वो अधिक होगी, आसानी से विद्युत धारा प्रवाहित हो पाएगी। अब ये चालकता हमारी एक नई भौतिक राशि के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो प्रतिरोध को तो हम जो है आर से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो हमारी चालकता है इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं किससे, सिग्मा से। क्या बोलते हैं इसको? सिग्मा बोलते हैं। तो इसके पहले आप लोगों ने पृष्ठीय आवेश घनत्व पढ़ा था, तो स्थिर आवेश, स्थिर वैद्युतिकी में सिग्मा का मतलब होता है पृष्ठीय आवेश घनत्व, ठीक है। पर यहाँ पे हम लोग विद्युत धारा पढ़ रहे हैं, विद्युत धारा जब हम बात करते हैं वहां पर इस सिग्मा का मतलब होता है चालकता। क्या होता है? इस सिग्मा का मतलब होता है चालकता। और यहाँ पर ये जो सिग्मा है वो क्या है, इन्वर्सली प्रपोर्शनल है, मतलब कि व्युत्क्रमानुपाती है किसके, प्रतिरोध के, ठीक है। किसके व्युत्क्रमानुपाती है? प्रतिरोध के, क्योंकि जितनी बाधा कम होगी उतनी उस चालक तार की चालकता अधिक होगी। इसका मतलब क्या हो गया, प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती हो गया। सभी को क्लियर है चालकता के बारे में, ठीक है। तो ये बताओ मेरे को कि तांबे की चालकता ज्यादा अधिक होती है कि चांदी की चालकता ज्यादा अधिक होती है कि एल्यूमिनियम की चालकता ज्यादा अधिक होती है?
जाहिर सी बात है जो जितना अच्छा धातु, चालक धातु होता है उसकी चालकता उतनी अधिक होती है। जैसे कि एल्यूमिनियम के कंपेयर में तांबे की चालकता ज़्यादा अधिक होती है, पर फिर भी हम लोग क्या करते हैं, पर फिर भी हम लोग एल्यूमिनियम का उपयोग करते हैं क्योंकि उसके बहुत सारे जो है फायदे और नुकसान है। हल्का होता है, वो वजन में हल्का होता है और सस्ता भी होता है, और उसमें कुछ और मटेरियल मिला करके हम लोग क्या कर सकते हैं, अलॉय बना करके उसकी चालकता को हम बढ़ा सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से हम तांबा उपयोग नहीं कर सकते, क्योंकि तांबा वजनी भी होता है, महंगा भी होता है, कॉस्ट भी बढ़ जाता है, और हम लोगों को सारी चीज़ें देखनी है ना, हम सब तरफ देखते हैं, है ना। और इंसान क्या करता है, अब जैसे कि मैं गुप्ता हूँ, बनिया हूँ, जब भी मेरे को खर्चा करना होता है तो मैं क्या करती हूँ, सब तरफ देखती हूँ, जरूरी है कि नहीं है। आपको भी इसी तरीके से आगे अपनी ज़िंदगी में चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर ज़रूरी है तो करो, नहीं है तो मत करो, ठीक है। और इस तरीके से मतलब आदमी को क्या करना चाहिए, हर एंगल से सोचना चाहिए, जिसको हम लोग बोलते हैं कि 360 डिग्री एंगल में सोचना, ठीक है। तो उसी तरीके से हम लोग सोच करके क्या करते हैं, भले ही हम लोग एल्यूमिनियम का प्रयोग करते हैं, जबकि हमारी तांबे की चालकता एल्यूमिनियम से ज़्यादा अधिक है, और जबकि चांदी जिसको हम सिल्वर बोलते हैं उसकी चालकता तो तांबे से भी ज्यादा अधिक है। सबसे अच्छा चालक होता है सिल्वर, ठीक है, बट फिर भी हम सिल्वर कितना महंगा होता है, ठीक है, उसको तो हम और क्या बोलना चाहिए कि आभूषण के रूप में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, है कि नहीं। तो उसमें हम लोग तारों में जो है जनरली आज के डेट में हम लोग एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करते हैं। पहले जमाने में तांबे के तार हुआ करते थे, ठीक है, पर पहले के जमाने में तांबा सस्ता भी मिलता था, पर अब महंगा हो गया है। तो भाई जमाने के हिसाब से क्या करना पड़ता है, परिवर्तन करना पड़ता है चीजों में। चालकता सभी को क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? बिल्कुल आप लोग जो है डेफिनेशन यहाँ पर नोट कर सकते हैं चालकता के बारे में। विद्युत चालकता का डेफिनेशन यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या बोल रहा है कि किसी चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रम को हम क्या कहते हैं, विद्युत चालकता कहते हैं। और इसको जो है हम लोग क्या करते हैं, सिग्मा से प्रदर्शित करते हैं। विद्युत चालकता बराबर 1 बटे प्रतिरोध। और बिल्कुल अगर इसके मात्रक की बात करें तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। तो ये 1 बटे ओम बराबर क्या हो जाएगा, ओम इनवर्स जो है ये हमारा विद्युत चालकता का मात्रक हो जाएगा, जिसको हम लोग साइमन भी कहते हैं या फिर ओम इनवर्स भी लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा है, ठीक है। अब ये साइमन, जॉर्ज साइमन ओम, ठीक है, हमारे जो साइंटिस्ट है जिन्होंने ओम का नियम दिया, तो उनके नाम पर ही आधारित यहाँ पर जो है मात्रक रख दिया गया। विशिष्ट चालकता क्या हो गई, तो भाई अब जो नॉर्मल चालकता है वो प्रतिरोध की वजह से थे, विशिष्ट चालकता किसकी वजह से होगी, विशिष्ट प्रतिरोध की वजह से होगी। तो यहाँ पर हमारी जो विशिष्ट चालकता है, विशिष्ट चालकता, ठीक है, इसको भी हम लोग क्या करेंगे, सिग्मा से ही प्रदर्शित करेंगे। पर ये जो है यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती होगा किसके, प्रतिरोधकता के या फिर विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होगा, उसको हम विशिष्ट चालकता कहेंगे। और यहाँ पर इसका मात्रक किसके अनुसार ही हो जाएगा, हम लोगों ने रो का मात्रक क्या पढ़ा था, रो बराबर क्या पढ़ा था, रो बराबर हम लोगों ने पढ़ा था L/RA, है ना, L/RA पढ़ा था। और इसका मात्रक क्या था, ओम, क्या था इसका मात्रक, प्रतिरोधकता का मात्रक क्या था भाई? ओम मीटर था, ओम मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसका, इस सिग्मा का मात्रक क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये 1/रो है तो यहाँ पे इसका मात्रक हम लोग लिख सकते हैं क्या, ओम इनवर्स, सॉरी ओम इनवर्स, और क्या लिख सकते हैं हम, मीटर इनवर्स, या फिर साइमन पर मीटर हम लिख सकते हैं, ठीक है। क्या लिख सकते हैं, साइमन पर मीटर। मतलब यहाँ पर हम ओम इनवर्स को क्या नाम दे रहे हैं, साइमन नाम दे रहे हैं। बिल्कुल मैं साइड हो रही हूँ, आप लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट से नोट कर लो, या फिर जल्दी से क्विकली भाई, क्विकली नोट कर लो। हो गया? क्यों भाई हो गया, लिख रहे हो? चलो तो भाई एक चीज और हम लोगों को चालकता में समझना है। हम लोगों ने अभी तक के जो है चालक धातुओं के बारे में पढ़ा है, ठीक है। आप लोगों ने सेकंड चैप्टर में विद्युत अपघट्य मतलब कि इस तरीके की चालक वस्तु है जिसमें विद्युत प्रभाव देखी जाती है, वो अपने में से विद्युत को बहने तो नहीं देता। विद्युत रोधी पदार्थ के बारे में आप लोगों ने पढ़ा, विद्युत अपघट्य के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा है। जब हम क्या करते हैं, मतलब किसी तरीके की रासायनिक अभिक्रिया करवाते हैं, ठीक है, आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा विद्युत अपघट्य के बारे में, जहां पर हम लोग विद्युत अपघट्य का इस्तेमाल जो है दो रॉड के बीच में रासायनिक क्रिया करवाने के लिए करते हैं। बहुत सारी जगह हम करते हैं, I think आप लोगों ने पढ़ा ही होगा विद्युत अपघट्य के बारे में, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पर चालकता को समझेंगे दो तरह की पदार्थ के लिए। एक तो होगा हमारा चालक धातु और दूसरा होगा क्या हमारा विद्युत अपघट्य। एक होगा हमारा चालक धातु और दूसरा होगा हमारा विद्युत अपघट्य। तो ये लिख दिया मैंने क्या, विद्युत अपघट्य, और एक है हमारा क्या, धातु चालक, ठीक है। तो जैसे कि धातु चालक के बारे में हम लोगों ने देखा, तो धातु चालक में क्या होता है, धातु चालक में क्या होता है, मतलब कि ये जो चीजें हैं इन दोनों से ही क्या होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ठीक है। दोनों में ही क्या होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो हमको यहाँ पर चालकता के बारे में समझना है कि चालकता का मतलब क्या होता है, विद्युत धारा का प्रवाह, ठीक है। जितना ज्यादा अच्छा विद्युत धारा का प्रवाह होगा, कब होगा, जितना ज्यादा उसका प्रतिरोध कम होगा, ठीक है। तो इन दोनों में हम लोगों को चालकता को समझना है। तो सबसे पहले चालन होता कैसे है, तो इन विद्युत अपघट्य में सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, यहाँ पर चालन होता है आयनों की गति के कारण। किसकी गति के कारण? आयनों की गति के कारण विद्युत अपघट्य में चालकता होती है, ठीक है। विद्युत गति के कारण विद्युत अपघट्य की क्या होती है, चालकता होती है, ठीक है, मतलब कि धारा का प्रवाह हो पाता है। और धातु चालक में किसके कारण हो पाता है, यहाँ पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण हो पाता है। किसके कारण होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण क्या होता है, धातु चालक में जो है विद्युत धारा प्रवाहित होती है, जिसकी वजह से इसकी चालकता होती है, ठीक है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण। मैं क्या बोल रही हूँ आपको समझ में आ रहा है, गति के कारण। ये तो हम लोगों ने ये देखा कि विद्युत अपघट्य में चालकता किसके कारण होती है और धातु चालक वस्तुओं में चालकता किसके कारण होती है। एक में होती है आयनों की गति के कारण और दूसरे में होती है मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण। क्लियर है सभी को, क्लियर है? अब भाई दूसरा जो इसका गुण है, हम यहाँ पर गुण को समझ रहे हैं, दोनों का कंपैरिजन कर रहे हैं, दोनों का क्या कर रहे हैं, गुण को समझ रहे हैं। जैसे कि आप लोगों ने केमिस्ट्री में बहुत जगह पे विद्युत अपघट्य इस्तेमाल करा होगा, ठीक है। तो होता क्या है, हम लोग विद्युत अपघट्य में क्या करते हैं, वहां पर तापमान में परिवर्तन करते हैं। तो जैसे जैसे हम लोग तापमान बढ़ाते हैं, ठीक है, जैसे जैसे हम लोग तापमान बढ़ाते हैं किसमें, विद्युत अपघट्य में, तो लिखो क्या लिखना है, सेकंड पॉइंट लिखो, विद्युत अपघट्य में तापमान बढ़ाने से क्या होती है, विद्युत अपघट्य की चालकता बढ़ती है। ये सेकंड पॉइंट है, ठीक है। One by one first point में एक बार फिर से बोल रही हूं, ध्यान से सुनो। फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखना है, विद्युत अपघट्य में आयनों के गति के कारण विद्युत धारा प्रवाहित होती है, मतलब आयनों की गति के कारण विद्युत अपघट्य की चालकता होती है। धातु चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण विद्युत धारा प्रवाहित होती है, इसका मतलब मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण धातु चालक में चालकता पाई जाती है। सेकेंड पॉइंट ये लिखना है कि अगर हम किसी विद्युत अपघट्य में तापमान बढ़ाते हैं तो उसकी चालकता बढ़ती है, जबकि हम लोग अगर धातु चालक में क्या करें, तापमान बढ़ाएं, तो यहाँ पर इसकी चालकता कम होती है, क्योंकि ये ओम के नियम का पालन, मतलब कि यहाँ पर धातु चालक में तापमान स्थिर होना चाहिए तभी वो ओम के नियम का पालन करता है, ठीक है। मतलब कि वहां पर प्रतिरोध फिक्स नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिरोध अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा कि तापमान बढ़ाने से क्या बढ़ता है, प्रतिरोध बढ़ता है। प्रतिरोध तथा प्रतिरोधकता वाले टॉपिक में मैंने आप लोगों को बताया। और क्योंकि हमारा क्या है, क्योंकि हमारा यहाँ पर जो चालकता है, धातु किसी भी धातु की जो चालकता है वो क्या होती है, प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती है, ठीक है। किसी भी धातु की नहीं, किसी भी वस्तु की चालकता प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होती है, ठीक है। तो यहाँ पर धातु के केस में क्या होता है, तापमान बढ़ने पर प्रतिरोध बढ़ता है, ठीक है, तापमान बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ता है, जिसकी वजह से क्या होती है, उसकी चालकता कम हो जाती है। तो समझ में आ रहा है कि यहाँ पर क्या होगा, धातु चालक में अलग होगा, जबकि यहाँ पर क्या होता है, विद्युत अपघट्य में तापमान बढ़ाने से तापमान बढ़ाने से हमारा प्रतिरोध कम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर विद्युत अपघट्य के लिए चालकता तापमान बढ़ाने से बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये रीजन है। तो दो पॉइंट्स हम लोगों ने नोट कर लिए, ठीक है। अब इसमें तीसरा पॉइंट ये है कि यहाँ पर जो हमारा विद्युत अपघट्य है, ठीक है, इनमें विद्युत धारा का जो प्रवाह है, ठीक है, किसका, विद्युत धारा का प्रवाह कैसे हो पाता है, विद्युत धारा कैसे प्रवाहित हो पाती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है रासायनिक क्रिया के कारण। किसके कारण? रासायनिक क्रिया के कारण, ठीक है। जबकि अगर मैं धातु चालक की बात करूं, किसकी बात करूं, अगर मैं धातु चालक की बात करूं तो यहां पर धात्विक चालकों में विद्युत धारा तो प्रवाहित होती है, पर यहां पर विद्युत धारा जो है मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गति के कारण होती है, ठीक है। और यहां पर विद्युत धारा प्रवाहित होने के लिए किसी भी तरह की रासायनिक क्रिया नहीं होती, ठीक है, कोई रासायनिक क्रिया नहीं होती, कोई भी रासायनिक क्रिया नहीं होती, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स जो हैं आप लोगों को विद्युत अपघट्य और धातु चालक के मतलब में चालकता के जो भी गुण हैं, इसके लिए आप लोगों को ये पॉइंट लिखना है। हेडिंग लिख सकते हो आप लोग, वैसे ये चालकता के ही अंतर्गत आता है जिसमें हम लोग गुणों का बखान कर रहे हैं विद्युत अपघट्य और धातु चालक में उसकी चालकता कैसे, क्या गुण पाए जाते हैं, इसको हम लोगों ने सीखा, ठीक है। फटाफट से नोट कर लो, फिर अब इसके बाद हम लोग गतिशीलता के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ओके, चलो भाई नोट कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। चालकता हम लोगों ने देख लिया। अब हम बात करेंगे किसकी, गतिशीलता की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे हम लोग, गतिशीलता की बात करेंगे। तो गतिशीलता क्या होती है, तो जैसे कि गतिशीलता का मतलब ये हो गया कि जैसे कि चालक तार में अगर जैसे कि धारा बह रही है, ठीक है, तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों के बहने की वजह से बह रही है, तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों की उस चालक तार में गतिशीलता कैसी है, मतलब वो कितना अच्छे से गति कर पा रहा है, ठीक है। तो गति कर पा रहा है वो उसकी क्या कहलाएगी, कितना अच्छे से गति कर पा रहा है वो उसकी गतिशीलता कहलाएगी। इसको चलायमानता भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, चलायमानता, मतलब किसी भी चालक वस्तु में जो उसकी चालकता है उसकी चलायमानता भी होगी। देखो भाई थोड़ा हिंदी के वर्ड्स बहुत डिफिकल्ट है, ध्यान से आपको समझना है। अंग्रेजी में इसको हम लोग बोलते हैं मोबिलिटी, और जो अभी अभी इसके पहले हम लोगों ने चालकता पढ़ा उसको हम लोग बोलते हैं क्या, कंडक्टिविटी बोलते हैं। लिख लो इसको, क्या बोलते हैं, कंडक्टिविटी। किसका कितना अच्छा इसका कंडक्टिविटी है, मतलब कितने अच्छे से इसमें जो है मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है बह सकते हैं, वह क्या कहलाती है, उसकी चालकता कहलाती है। और मोबिलिटी का मतलब ये होगा कि उन इलेक्ट्रॉनों का कितना अच्छा वेग होगा, ठीक है, उन इलेक्ट्रॉनों का कितना अच्छा वेग होगा। तो देखो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि यहाँ पर जो मोबिलिटी या फिर गतिशीलता है इसको हम लोग प्रदर्शित करते हैं म्यू से। इसको क्या बोलते हैं, म्यू, ठीक है, क्या बोलते हैं, म्यू। ये नई भौतिक राशि आपको मिल रही है। इसके पहले हम लोगों ने चालकता यानी कि कंडक्टिविटी के बारे में पढ़ा, जिसको हम लोगों ने सिग्मा से प्रदर्शित किया। यहाँ पर मैं गतिशीलता के बारे में बता रही हूँ, जिसको मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर म्यू से प्रदर्शित कर रही हूँ। कैसे प्रदर्शित कर रही हूँ, म्यू से। अब यहाँ पर ये जो म्यू है वो किस पर निर्भर करता है, अनुगमन वेग पर निर्भर करेगा। ड्रिफ्ट वेलोसिटी मतलब इलेक्ट्रॉन्स के कारण आप लोगों का क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह के कारण विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। और इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह क्यों हो रहा है, क्योंकि हम लोग उसको अपवाह वेग, अनुगमन वेग, ड्रिफ्ट वेलोसिटी हम लोग दे रहे हैं, त्वरित कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या कर रहे हैं, फ्लो कर रहे हैं, बह रहे हैं, जिसकी वजह से विद्युत धारा हम लोगों को मिल रही है। तो किसी भी वस्तु की मोबिलिटी कैसी है, उसकी गतिशीलता कैसी है, वो निर्भर करेगी उसमें जो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स है उनकी वेलोसिटी या फिर अनुगमन वेग और विद्युत क्षेत्रफल। ठीक है, तो अगर हम लोगों को इनकी इस मोबिलिटी या फिर गतिशीलता की परिभाषा लिखना हो तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको ले सकते हैं हम लोग क्या, एकांक विद्युत क्षेत्र। ठीक है, तो अगर हम इसको क्या ले लेंगे, एकांक विद्युत क्षेत्र ले लेंगे, तो किसी भी एकांक विद्युत क्षेत्र के लिए क्या हो जाएगा, है ना, उस वस्तु की जो मोबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, अनुगमन वेग मतलब कि अपवाह वेग के बराबर हो जाएगी। किस कब, कौन से कंडीशन में, एकांक विद्युत क्षेत्र के कंडीशन में क्या होगा, उस वस्तु की, उस पदार्थ का जो अनुगमन वेग या फिर अपवाह वेग है वह उसकी गतिशीलता कहलाएगी, गतिशीलता के बराबर हो जाएगी एकांक विद्युत क्षेत्र के लिए। और अगर एकांक विद्युत क्षेत्र ना रहा तो इस तरीके से VD बराबर बटे क्या हो जाएगा, E हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर हम लोगों ने इससे पहले E के बारे में भी पढ़ा हुआ है, विद्युत क्षेत्र का जो रिलेशन विद्युत विभव से होता है तो V बटे L, इस तरीके से हम ऑलरेडी रिलेशन पढ़ चुके हैं। और फर्स्ट क्लास में जब हम लोगों ने अनुगमन वेग पढ़ा था तो अनुगमन वेग हम लोगों ने पढ़ा था, तो वहां पर हम लोगों ने अनुगमन वेग का सूत्र निकाला था। क्या सूत्र निकाला था भाई, जल्दी से बताओ, कौन बताएगा क्या सूत्र निकाला था हम लोगों ने, I बटे NEA, ये हम लोगों ने अनुगमन वेग का जो सूत्र है वो डेराइव किया था। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो आप लोगों की मोबिलिटी है वहां पर मोबिलिटी किसके किसके ऊपर निर्भर कर रही है, अनुगमन वेग और किस पर निर्भर कर रही है, विद्युत क्षेत्र पर निर्भर कर रही है। यहाँ पर आप अनुगमन वेग I बटे क्या लिख सकते हो, NEA लिख सकते हो, और यहाँ पर विद्युत क्षेत्र V by L लिख सकते हो। ठीक है, तो इस तरीके से मतलब ये एक्चुअल में बेसिक है आप लोगों का मोबिलिटी और गतिशीलता, और इसके रिलेटेड हम बहुत सारे सूत्र या फॉर्मूले निकाल सकते हैं। तो इससे रिलेटेड हम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जब करेंगे तो वहां पे आप लोग देख लेना। ठीक है, वहां पे आप लोग देख लेना, ये सारी चीजें इस्तेमाल होंगी। जल्दी से फटाफट से परिभाषा नोट कर लो। ठीक है, आवेश वाहक वाहक के अपवाह वेग तथा उस पर आरोपित एकांक विद्युत क्षेत्र को हम लोग क्या कहते हैं, गतिशीलता कहते हैं, जिसको म्यू से प्रदर्शित करते हैं। या फिर माना कि विद्युत क्षेत्र E है और आवेश वाहक जो मुक्त इलेक्ट्रॉन्स है, आवेश वाहक कौन है, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स ही हमारे आवेश वाहक है, तो उनका जो अपवाह वेग हमको प्राप्त होता है उससे हम लोग गतिशीलता का सूत्र जो है इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इसके मात्रक की बात करें, ठीक है, तो मात्रक क्या हो जाएगा आप लोगों का, यहाँ पे नोट कर लो, मीटर का वर्ग बटे वोल्ट सेकंड, ये आप लोगों का मात्रक हो जाएगा। और विमीय सूत्र भी आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे नोट कर सकते हो, M inverse A T का वर्ग, ठीक है, फटाफट से नोट कर लो। ताप बढ़ाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता का मान जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। ताप बढ़ाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन, मतलब कि यहाँ पर हम मुक्त इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता की बात कर रहे हैं, इसका मतलब क्या हो जाएगा, जैसे ही हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ठीक है, तो होगा क्या, इलेक्ट्रॉनों का जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है वो बढ़ जाएगा, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी बढ़ जाएगा, तापमान बढ़ाएंगे तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी बढ़ जाएगी। इसका मतलब क्या हो जाएगा आप लोगों का, इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह है, उसकी जो गतिशीलता है जल्दी जल्दी दौड़ने लग जाएगा, है कि नहीं, जाहिर सी बात है गतिशीलता उसकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। ये हो गया गतिशीलता। अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, अनुगमन वेग के आधार पर चालक का विशिष्ट प्रतिरोध, ठीक है। तो प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध हम पढ़ चुके हैं, हम अनुगमन वेग भी पढ़ चुके हैं। तो अनुगमन वेग के लिए हम लोगों ने सूत्र निकाले थे। एक सूत्र था हमारा किस पर आधारित था, एक सूत्र हमारा आधारित था विद्युत धारा पर, और एक सूत्र हमारा आधारित था किस पर, धारा घनत्व पर, ठीक है। तो जो हम लोगों का सूत्र था अभी अभी मैंने बताया I बटे NEA, ये था विद्युत धारा पर आधारित सूत्र। और इसी को मैं धारा घनत्व के फॉर्म में लिखूं तो ये क्या हो जाएगा, VD बराबर J बटे NE, ठीक है, क्योंकि हमारा धारा घनत्व क्या होता है, J बराबर I बटे A। ये हम लोगों ने ऑलरेडी फर्स्ट क्लास में पढ़ लिया था, ठीक है। सेकंड क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा, सेकंड क्लास में हम लोगों ने प्रतिरोध के बारे में पढ़ा, रो एल बाई ए, ठीक है। और जो हमारा प्रतिरोधकता है इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, विशिष्ट प्रतिरोध बोल रहे हैं। तो ये विशिष्ट प्रतिरोध RA by L होता है। क्या होता है ये विशिष्ट प्रतिरोध, RA, sorry ये गलत लिख दिया मैंने, यहाँ पर करेक्ट कर लो, RA by L, इस तरह पक्षांतर कर दिया, हाँ ठीक है। तो ये हमारा जो है प्रतिरोधकता या फिर क्या कहलाती है, विशिष्ट प्रतिरोध कहलाती है। ये सूत्र जो फर्स्ट क्लास में हम लोगों ने डराइव किया और सेकंड क्लास में हम लोगों ने जो प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के बारे में पढ़ा, इन दोनों का इस्तेमाल करके मैं क्या करूंगी, किसी भी चालक के लिए आज विशिष्ट प्रतिरोध के सूत्र का निगमन करूंगी। तो बिल्कुल आप लोगों को क्या करना है, इसको बहुत ध्यान से समझना है, ठीक है। क्या करना है, इसको बहुत ध्यान से समझना है। तो भाई सबसे पहले इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर ही बना ले क्या एक डायग्राम, नहीं चलो नए पेज में बना लेते हैं, एक डायग्राम बना लेते हैं। इस डायग्राम में हम लोगों को एक चालक का टुकड़ा लेना है जिसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या हो, A हो, ठीक है। और इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, इस पर जो है विभवांतर लगा रहे हैं दोनों सिरों पर, ये प्लस और ये माइनस, ठीक है। विभवांतर जैसे ही हम लगाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, विभवांतर लगाने की वजह से यहाँ पर जो है विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। और भाई इसकी लंबाई हम लोग मान लेते हैं क्या, L, ठीक है। L लंबाई का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जिसका A है, छोटा सा हम लोगों ने चालक का टुकड़ा लिया है। जैसे ही हम लोग इसमें विभवांतर लगाते हैं इसके दोनों सिरों पर, तो इस चालक टुकड़े में विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है। अब जैसे ही विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा तो यहाँ पर अनुगमन वेग के कॉन्सेप्ट के आधार पर जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करेंगे, इस तरीके से माइनस से प्लस इस दिशा में क्या करेंगे, प्रवाहित होना प्रारंभ करेंगे, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, त्वरित हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स त्वरित हो जाएंगे, ठीक है। क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स त्वरित होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर त्वरित हो जाएंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगी, यहाँ पर धन से ऋण की तरफ हमारी विद्युत धारा प्रवाहित हो जाएगी। तो ओम के नियम में हम लोगों ने पढ़ा क्या, जो हम लोगों का दोनों सिरों पर लगाया गया विभवांतर है वो क्या होता है, विद्युत धारा के डायरेक्टली समानुपाती होता है। और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों के त्वरित होने की वजह से उनको अनुगमन वेग प्राप्त होता है, जिसकी वजह से विद्युत धारा प्रवाहित होती है, ठीक है। तो ये सब चीज हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब विशिष्ट प्रतिरोध कैसे निकालेंगे हम लोग अनुगमन वेग के आधार पर, कैसे निकाल सकते हैं हम लोग विशिष्ट प्रतिरोध? जल्दी से सबसे पहले तो डायग्राम बना लो, ठीक है। सबसे पहले तो डायग्राम बना लो। और इसके पहले मैंने आप लोगों को बहुत सारे रिलेशंस बताए, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो E है और ये V है और L, इनके बीच भी रिलेशन है। तो फटाफट से पहले तो आप लोगों को नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाना है और उसके बाद ये वाला रिलेशन लिखना है आप लोगों को, विद्युत क्षेत्र बराबर विद्युत विभव बटे क्या होता है, चालक तार की लंबाई, ठीक। और यहाँ पर जैसे ही हम लोग विभव लगाते हैं, जिसकी वजह से विद्युत क्षेत्र यहाँ पे उत्पन्न होता है, और विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होने की वजह से हमारे इलेक्ट्रॉन जो है वो त्वरित होते हैं। त्वरित कैसे होंगे, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन्स में विद्युत बल लगेगा। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स में लगने वाला विद्युत बल है, ये हम लोगों ने पढ़ा है, इसका सूत्र F बराबर ये आवेश, ठीक है, आवेश QE, ये हम लोगों ने पढ़ा था। यहाँ पर आवेश क्या है, इलेक्ट्रॉन्स है, इसलिए मैं इसको क्या लिख रही हूँ, F बराबर स्मॉल ई इलेक्ट्रॉन इंटू विद्युत क्षेत्र लिख रही हूँ। और इसके अलावा जैसे कि यहाँ पे त्वरित हो रहा है, ठीक है, तो न्यूटन की गति के दूसरे नियम से यहाँ पर त्वरित हो रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन्स जो है वो गति कर रहे हैं। तो गति के नियम के अनुसार हम लोगों का यहाँ पर बल का सूत्र क्या होता है, ma, ठीक है, क्या होता है, द्रव्यमान इंटू त्वरण। तो यहाँ पर इन रिलेशन का हम लोग क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो तीसरा सूत्र F बराबर ma लिखा है, क्योंकि हमारे इलेक्ट्रॉन्स त्वरित होते हैं, त्वरण प्राप्त करते हैं, तो इसको मैं लिख सकती हूँ क्या, F बटे m उस सूत्र से, ठीक है।
और यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर जो त्वरण प्राप्त करते हैं वो विद्युत बल की वजह से प्राप्त करते हैं, तो इस विद्युत बल का मान यहाँ पर मैं रख दूंगी स्मॉल ई बटे कैपिटल ई, इलेक्ट्रॉन और विद्युत क्षेत्र बटे क्या हो जाएगा ये द्रव्यमान, क्या हो जाएगा यहाँ पे m बराबर द्रव्यमान, और E बराबर ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पर रिलेशन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस रिलेशन को अगर मैं इस E के जगह में रख दूंगी तो ये क्या हो जाएगा E by M, और E के जगह हम लोग लिख सकते हैं क्या, V by L लिख सकते हैं, ठीक है, V by L लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों को हमारे पास यहाँ पर जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे जो त्वरित हो रहे हैं, ठीक है, तो इन इलेक्ट्रॉनों के त्वरण का सूत्र आ गया क्या, स्मॉल ई इलेक्ट्रॉन, और ये V विभव है, द्रव्यमान है ये, द्रव्यमान है ये, और ये क्या है लंबाई, चालक तार की लंबाई। ये हमारे इलेक्ट्रॉनों के त्वरण का सूत्र आ गया, ठीक है, क्या आ गया, इलेक्ट्रॉनों के त्वरण का सूत्र आ गया। इक्वेशन नंबर 1 लिख लो इसको, ठीक। अब हम लोगों को गति के समीकरण हम लोगों ने पढ़ा था। यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉनों को त्वरण प्राप्त हो रहा है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे गति कर रहे हैं। तो हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन्स की गति में जब अनुगमन वेग के बारे में पढ़ा था तो हम लोगों ने वहां पर पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉनों का जो प्रारंभिक माध्य वेग है वो क्या होता है, शून्य होता है, जबकि जो अंतिम वेग हम प्राप्त करते हैं वो हमारी ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने फर्स्ट क्लास में एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी देख लिया है, देख लिया है कि नहीं, हाँ कि ना, यस या नो, जल्दी से कमेंट्स करके बताओ। सभी बच्चे क्लियर है इतना? बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ, ठीक है, जल्दी फटाफट से क्विकली कवर करेंगे। अब हम लोगों को गति का समीकरण पता है कहाँ से, कक्षा 11वीं में आप लोगों ने गति के 3 समीकरण पढ़े होंगे, जिसमें से आप लोगों का गति का जो पहला समीकरण है v बराबर u plus at, ये आप लोगों का क्या है, गति का पहला समीकरण। और इस गति के पहले समीकरण को अगर इलेक्ट्रॉनों की गति के लिए हम लोग इस्तेमाल करना चाहेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अंतिम वेग v जो है ये हमारा हो जाएगा ड्रिफ्ट वेलोसिटी, अपवाह वेग या अनुगमन वेग, और जो इलेक्ट्रॉनों का प्रारंभिक माध्य वेग होता है वो क्या होता है, शून्य होता है, ठीक है। और ये जो a है त्वरण, यहाँ पर जो हमारा त्वरण है वही त्वरण यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये त्वरण की जगह मैं इसको लिख सकती हूँ क्या, स्मॉल ई कैपिटल V बटे ml, और यहाँ पर जो t है, ठीक है, यहाँ पर t है, ये क्या होगा, माध्य समय होगा। क्या होगा ये, माध्य समय होगा, इलेक्ट्रॉनों का माध्य समय। इस माध्य समय को हम लोग टाउ से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। इस टाउ को हम बोलते हैं क्या, श्रांति काल। क्या बोलते हैं, श्रांति काल। तो अब ये पहले तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इसको लिख देती हूँ इक्वेशन नंबर 2। इक्वेशन नंबर 2 लिखने के बाद इस श्रांति काल को समझ लेते हैं। जल्दी फटाफट से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से हम श्रांति काल के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। तो अभी अभी हम लोगों ने गति के समीकरण का इस्तेमाल किया, जहां पर हम लोगों को टाउ मिला, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, माध्य समय। जैसे माध्य वेग पहले मैंने निकाल के बता दिया, ठीक है, माध्य त्वरण, सारे इलेक्ट्रॉनों का त्वरण वहां पे निकल गया। अब हम बात करेंगे क्या, माध्य समय की, ठीक है। तो ये समय कौन सा है, माध्य समय। तो जैसे कि जब मैंने आप लोगों को इलेक्ट्रॉन्स का कॉन्सेप्ट बताया था, तो वहां पे मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एक इलेक्ट्रॉन है इस तरीके से क्या करते हैं, जिगजैग जिगजैग गति करते हैं, 10 की घात 5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से गति करते हैं। उनकी स्पीड इतनी ज्यादा रहती है कि वो एक दूसरे से बहुत बार टक्कर खाते हैं, जिसकी वजह से उनकी गतिज ऊर्जा शून्य हो जाती है। जैसे ही हम लोग उसको विद्युत क्षेत्र के मतलब संप्रभाव क्षेत्र में लेकर के आते हैं, तो विद्युत बल लगने के कारण पुनः वो गतिज ऊर्जा प्राप्त करते हैं। क्या करते हैं, पुनः वो गतिज ऊर्जा प्राप्त करते हैं, और गतिज ऊर्जा पुनः प्राप्त करने की वजह से लगातार ये प्रक्रिया चलती रहती है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन जो है क्या करते हैं, गति कर पाते हैं, त्वरित हो पाते हैं, और उनका वेग जो होता है वो अनुगमन वेग कहलाता है। तो यहाँ पर क्या हो रहे हैं, बीच में इलेक्ट्रॉनों के टक्कर हो रहे हैं। तो मतलब कि हर बार दो इलेक्ट्रॉनों के बीच में क्या होगा, टक्कर होगा। क्या होगा, टक्कर होगा। तो ये जो दो इलेक्ट्रॉनों के बीच के जो टक्कर है, दो इलेक्ट्रॉन के बीच का टक्कर, ठीक है, और इस टक्कर का जो समय है, ठीक है, यही क्या कहलाता है, यही आप लोगों का ये यहाँ पे ये जो समय जो हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं वो ये इस तरीके से क्या होगा, मान लो कि एक मतलब कि पहली बार में कोई दो इलेक्ट्रॉन है तो उनके बीच के टक्कर का समय T1, ठीक है। तो इसी तरीके से बहुत बार टक्कर होंगे, ठीक है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, वहां पर भी हम लोगों को इन टक्कर का माध्य समय निकालना पड़ेगा। तो मान लो कि बार बार इसी तरीके से T1, T2, T3 इस तरीके से बहुत बार टक्कर हो रहे हैं, ठीक है। तो हम लोगों को करना क्या पड़ेगा कि इन दो इलेक्ट्रॉनों के जो बीच का टक्कर, यही समय जो है श्रांति काल कहलाता है, और इनका हम लोगों को माध्य समय निकालना पड़ेगा, ठीक है, माध्य समय निकालना पड़ेगा। तो माध्य समय क्या हो जाएगा इनका, T1 plus T2 plus dash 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 Tn बटे क्या हो जाएगा n, ये माध्य समय हो जाएगा। इस माध्य समय को हम लोग क्या करते हैं, टाउ से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, टाउ से। तो इसके पहले चैप्टर में हम लोगों ने बल आघूर्ण को टाउ से प्रदर्शित किया था, तो वो अलग था, ये अलग है। नोटेशंस ध्यान में रखना है। यहाँ पे हम लोग शांति काल को टाउ से प्रदर्शित कर रहे हैं, ये माध्य समय ही हमारा क्या कहलाता है, शांति काल कहलाता है। ये डेफिनेशन आता है आप लोगों को 1-2 नंबर का, तो बिल्कुल आप लोगों को इसका डेफिनेशन लिखना है। दो इलेक्ट्रॉनों के बीच का जो टक्कर का माध्य वेग है वही क्या कहलाता है आप लोगों का, शांति काल कहलाता है, ठीक है, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे गति के समीकरण में लिखा रखा है, ठीक है। क्या किया है, गति के समीकरण में रखा है। जल्दी से फटाफट से नोट कर लो। दो क्रमागत टक्करों के बीच लगे माध्य समय को श्रांति काल कहते हैं। दो क्रमागत टक्करों के बीच लगे माध्य समय को हम क्या कहते हैं, शांति काल कहते हैं, ठीक है। चलो ओके, क्लियर है, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ठीक है। तो भाई ये जो हम लोगों ने सेकेंड ये जो हम लोगों ने दो नंबर का समीकरण निकाला है यहाँ पर, इसी समीकरण से हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, VD बराबर क्या लिख सकते हैं हम, VD बराबर <clears throat> क्या आया था हमारा EV बटे ML, और यहाँ पे श्रांति काल जो था वो क्या आया था, टाउ। ठीक है, ये समीकरण हम लोगों को सेकंड समीकरण से प्राप्त हुआ था। ठीक, अब तार में जो विद्युत धारा है, तार में जो विद्युत धारा है जिसकी वजह से हम लोगों को VD बराबर क्या प्राप्त हुआ था, I बराबर NEA मिला था। यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, I बराबर VD, ये क्या है हमारा NEA VD, ये हम लोगों को क्या मिला था, समीकरण मिला था या फिर सूत्र मिला था, विद्युत धारा है ना, चालक तार में विद्युत धारा ये मिला था। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो हमारा VD है, ये विद्युत धारा, ठीक है, तार में विद्युत धारा लिख लो, तार में विद्युत धारा, ठीक है। तो यहाँ पे हमको करना क्या है, इस VD का मान रखना है। ये हमारा क्या है, समीकरण 2, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसको मान लेते हैं क्या, समीकरण 3 मान लेते हैं। तो समीकरण 3 में समीकरण 2 का मान रखने पर, रखो भाई जल्दी से रखो, फटाफट मान रखो, वैल्यू पुट करो, वैल्यू पुट कर दो भाई जल्दी से, क्विकली, एकदम फास्ट। क्या हो जाएगा यहाँ पे, I बराबर NEA VD के जगह में हमारा हो जाएगा EV बटे ML tau, ठीक है, VD बटे ML tau. और यहाँ पे आप देख सक रहे हो इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन्स दो बार हैं, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हो NE का वर्ग, NE का वर्ग, और क्या लिख सकते हो A, ठीक है, NE का वर्ग A बटे ML tau, और ये क्या हो गया हमारा V, विभव है हमारा, ठीक, यही है, लिख लो फटाफट से। अच्छा ये टाउ नीचे नहीं है भाई, करेक्ट कर लो, ये तो ये बाजू में था है ना, तो ये गलती से लिख गया है, यहाँ पे इसको करेक्ट कर लो, ये तो कहाँ आएगा बाजू में, ये इस तरीके से, ठीक है। अब करेक्ट है, सही है, बिल्कुल चेक कर लो, हाँ बिल्कुल सही है। अब हमारे पास क्या संबंध है, यहाँ बाजू में ही लिख रही हूँ V equals to RI, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, ये वाला जो हिस्सा है इसको जो है हम लोग विद्युत धारा की तरफ पक्षांतर कर देंगे, ठीक है। तो ये वाला जो समीकरण है हमारा यहाँ पर इसको मैं लिख रही हूँ, ये क्या हो जाएगा V बराबर, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ I, और इसको उधर पक्षांतर करने से ML हमारा ऊपर चला जाएगा, नीचे में NE का वर्ग A और क्या आ जाएगा, टाउ आ जाएगा। ठीक है, तो आप लोग देख पा रहे हो ये हमारा मान लो क्या है, ये हमारा समीकरण 4 है, और इस समीकरण 4 को अगर हम क्या करेंगे, इससे कंपेयर करेंगे या फिर तुलना करेंगे, तो कंपेयर करने से आप लोगों को दिख रहा होगा, क्या दिख रहा होगा कि हमारा जो ये वाला हिस्सा है और कुछ नहीं बल्कि हमारे प्रतिरोध के बराबर है। यहाँ पर हम लोगों को प्रतिरोध और यहाँ पर अनुगमन वेग का रिलेशन मिल गया। क्या मिल गया, ये R बराबर ML बटे NE का वर्ग ए टाउ, मतलब अनुगमन वेग के आधार पर हम लोगों को प्रतिरोध मिल गया। क्या मिल गया, अनुगमन वेग के आधार पर हम लोगों को प्रतिरोध मिल गया। बिल्कुल यही रिलेशन हम लोगों को डिराइव करना था। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर 5, लिख सकते हो अनुगमन वेग के आधार पर प्रतिरोध। ठीक है, अब जो ये वाला इक्वेशन हमारा आया है, क्या आया है, R बराबर ML बटे क्या था, NE का वर्ग A और टाउ। ठीक है, इसमें मैं क्या करूंगी, L और A को साइड में लिख दूंगी। L और A को इस तरीके से लिख दिया मैंने। यहाँ पे क्या हो गया, M N E का वर्ग और टाउ, और ये क्या हो गया हमारा R, और R बराबर हमारा क्या होता है, रो L by A भी होता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम कंपैरिजन करेंगे तो ये वाला हिस्सा आप देख सकते हो आप लोगों का विशिष्ट प्रतिरोध के बराबर है। इसका मतलब रो बराबर आपका M बटे NE का वर्ग बटे टाउ। ठीक है, ये समीकरण हमारा निकल के आ गया, तो इसको आप समीकरण नंबर दे सकते हो। ये हमारा क्या था 5 और ये हमारा क्या है 6। तो यहाँ पर अनुगमन वेग के आधार पर हम लोगों ने प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध, किसी भी चालक का प्रतिरोध और विशिष्ट प्रतिरोध हम यहाँ पर निकाल के यहाँ पे सूत्र का निगमन किए हैं। तो ये क्वेश्चन भी आता है आप लोगों का। सभी को क्लियर है, समझ में आ गया सभी को? जल्दी से फटाफट से नोट कर लो भाई, कहीं पे अगर नोट नहीं किया होगा जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से क्विकली स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया सभी ने, नोट कर लिया? यहां से मैंने आप लोगों को शुरू किया था किस किस रिलेशंस का हम लोगों को इस्तेमाल करना है। अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा है दो क्लासेस में, ठीक है। और ये वाले ऊपर के जो हैं ये हम लोगों ने पहले अपने फिजिक्स में पढ़ रखे हैं और ये भी हम लोगों ने पहले फिजिक्स में पढ़ रखा है। इन सारी चीज़ों का हम लोगों ने इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करके हम लोगों ने अनुगमन वेग के आधार पर चालक का विशिष्ट प्रतिरोध यहाँ पर ज्ञात किया। क्लियर है सभी को? 5 नंबर और 6 नंबर इक्वेशन, इसको भी बॉक्स बना लो। बिल्कुल ये 5 और 6 नंबर इक्वेशन हम लोगों ने यहाँ पे निकाला है। चलो फटाफट से एक दो न्यूमेरिकल्स हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है, क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं, देख लो फटाफट से, है ना। नियत लंबाई के तार के सिरों पर नियत विभवांतर लगाया जाता है तो इलेक्ट्रॉन्स का अपवाह वेग तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर किस प्रकार निर्भर करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि नियत लंबाई की तार है, मान लो कि L लंबाई की तार है जिसका यहाँ पर जो है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल A है, और इनके सिरों पर अगर हम क्या करते हैं, इनके सिरों पर अगर हम विभवांतर लगाते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स का जो अपवाह वेग, मतलब कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स का अपवाह वेग है VD है ना, वो किस प्रकार निर्भर करेगा, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर किस प्रकार निर्भर करेगा। तो हम लोगों ने क्या रिलेशन पढ़ा है, VD बराबर I बटे NEA। तो अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर किस प्रकार निर्भर करेगा, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती है ये, है ना। क्या है यहाँ पर रिलेशन में देख सकते हो, बटे में है A, तो ये क्या हो जाएगा, अनुप्रस्थ काट के, केवल और केवल अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर किस प्रकार निर्भर करेगा ये पूछ रहा है हमको। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के। ठीक है, यही होगा। ठीक है, किस प्रकार निर्भर करेगा समझ में आया, तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल, इलेक्ट्रॉन का अपवाह वेग, क्लियर है सभी को? ओके, थियोरेटिकल क्वेश्चन था। ठीक है, तो इस तरीके से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस और भी बहुत सारे बन सकते हैं, इसी तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को ट्राई करना है। सेकंड क्वेश्चन है, कमरे के ताप 0 डिग्री पर एक तप्त तंतु का प्रतिरोध 100 ओम है। ठीक है, तप्त तंतु हम लोगों ने लिया है कमरे के ताप पर, कमरे का ताप क्या है 0 डिग्री सेंटीग्रेड, और उस ताप का मान ज्ञात कीजिए जब इस प्रतिरोध का मान 117 ओम हो। ठीक है, तो और इसका आपको पदार्थ का ताप गुणांक मतलब कि अल्फा का मान दिया हुआ है, तो प्रतिरोधकता की जो तापमान निर्भरता हम लोगों ने सूत्र पढ़ा था जो आज मैंने रिवाइज भी करवाया, तो उससे रिलेटेड ये न्यूमेरिकल्स है। फटाफट से ट्राई करो। क्या है भाई, क्या था फॉर्मूला, जल्दी से बताओ क्या फॉर्मूला पढ़ा था हम लोगों ने। प्रतिरोधकता और प्रतिरोध दोनों के लिए ही हम लोगों ने पढ़ा था, रो टी बराबर rho naught 1 plus alpha, rho naught 1 plus alpha T minus T naught, और ये सूत्र हम लोगों ने पढ़ा था। अल्फा हमारा ताप गुणांक दिया हुआ है, रो नॉट कब था, टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोधकता थी, और टी जो है कब प्रतिरोधकता थी आपकी, टी टेम्परेचर पर। ठीक है, पर हम लोगों को यहाँ पर प्रतिरोध की बात किया है तो हम लोगों को यहाँ पे are not इस्तेमाल करना है। 0 डिग्री टेम्परेचर पर जो हमारा प्रतिरोध है are not हम लोगों को दिया हुआ है ऑलरेडी प्रश्न में, कितना दिया हुआ है, 100 ओम दिया हुआ है। जब हम लोग इसके टेम्परेचर को टी टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तब उसका जो प्रतिरोध है 117 ओम हो जा रहा है। तो हम लोगों को यहाँ पर इसके लिए कौन सा सूत्र इस्तेमाल करना है, प्रतिरोध वाला सूत्र इस्तेमाल करना है। आर टी बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, are not 1 plus alpha T minus T naught ये हो जाएगा। ठीक, हम लोगों को निकालना क्या है, तापमान निकालना है। यहाँ पर किस तापमान पर 117 ओम होगा, ये तापमान हम लोगों को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर 117 रख दो जल्दी से फटाफट, और 0 डिग्री पर 100 ओम दिया हुआ है हम लोगों को, और ताप गुणांक का मान क्या दिया हुआ है, 1.7 गुणा 10 की घात -4, 1.7 गुणा 10 की घात -4। और देखो तापमान T है और जो बाकी जो T not है वो क्या है, 0 डिग्री है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोगों को टेम्परेचर फाइंड आउट करना है। फटाफट से कैलकुलेट करो और बताओ कितना आंसर आएगा, किसका आया आंसर, जल्दी से क्विकली एकदम फटाफट बताओ, जल्दी भाई जल्दी ट्राई करो, क्या आएगा बेटा। यहाँ पर आप लोगों का तापमान आएगा 1000 डिग्री सेंटीग्रेड। बिल्कुल ट्राई करना है आप लोगों को खुद से। ठीक है, हो गया, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, नोट कर लो। चलो ओके, तो भाई एक और न्यूमेरिकल हम कर लेते हैं। थर्ड न्यूमेरिकल हमारा है, क्या है क्वेश्चन, एक हीटर के तार में से 1 मिनट में गुजरने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी। मतलब यहाँ पे हम लोगों को 1 मिनट में, 1 मिनट मतलब कि 60 सेकेंड में हम लोगों को क्या करना है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है जो 8 एम्पियर धारा प्रवाहित कर रही हो। तो भाई अभी हम विद्युत धारा पढ़ रहे हैं, 8 एम्पियर की धारा प्रवाहित कर रहे हैं, तो क्या निकालना है, इलेक्ट्रॉन की संख्या 1 मिनट में मतलब 60 सेकेंड में कितने इलेक्ट्रॉन्स बहेंगे। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन्स बहते हैं मतलब आवेश उत्पन्न होता है, तो आवेश और विद्युत धारा, विद्युत धारा का सूत्र क्या होता है जल्दी से बताओ, कौन बताएगा क्या होता है विद्युत धारा? I बराबर Q by T, यही होता है, I बराबर Q by T होता है कि नहीं। और Q बराबर हम लोगों को अगर यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है तो इलेक्ट्रॉनों के क्वांटाइजेशन में हम लोगों ने जो है आवेशों का जो क्वांटाइजेशन क्वांटमीकरण हम लोगों ने पढ़ा था, तो वहां पे ये सूत्र हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है। ठीक है, ये प्लस माइनस एन ही ऐसा सूत्र था। तो यहाँ पर आप लोगों को आवेश की जगह में क्या लिखना है, N E by T। ठीक है, तो हम लोगों को विद्युत धारा पता है, हमको समय पता है, और हम लोगों को इलेक्ट्रॉनों का आवेश पता है, n संख्या हम लोगों को निकालनी है। क्या करनी है, n संख्या निकालनी है। तो यहाँ से आप लोगों का सूत्र क्या हो जाएगा, n बराबर I T बटे E। ठीक है, तो विद्युत धारा कितना दिया हुआ है हम लोगों को, 8 एम्पियर का विद्युत धारा, समय कितना दिया हुआ है 60 सेकेंड, और इलेक्ट्रॉनों का आवेश 1.6 गुणा 10 की घात -19 आ जाएगा। भाई इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैलकुलेट कर सकते हो, खुद ही कैलकुलेट कर लो कितना आएगा आंसर, जल्दी से फटाफट से क्विकली आ जाएगा आंसर। इसका आंसर ले आना आप लोग फटाफट से। ठीक है, तो भाई आज की क्लास यहीं पर खत्म करते हैं। तो बेटा गाइस आप सभी को सारी चीजें समझ में आई होगी उम्मीद करती हूँ। जल्दी से फटाफट से कमेंट करके बता दो कैसी लगी क्लास, मजा आया कि नहीं। बहुत ही सरल तरीके से, आसान ढंग से, बिना किसी कंफ्यूजन के हम लोगों ने सारी चीजें कवर कर ली और बहुत अच्छे से हम लोगों ने सारी चीजें पढ़ ली है। ठीक है, तो आज की क्लास में हम लोगों ने सारा कुछ कवर कर लिया इससे रिलेटेड टॉपिक का। आगे अभी हम लोगों को प्रतिरोधों का संयोजन वाला टॉपिक हम लोगों को कवर करना है। जैसे हम लोगों ने संधारित्र का संयोजन पढ़ा था, अब अगली क्लास में हम प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ेंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी हम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल्स आप लोगों को खुद से प्रैक्टिस करने हैं, तो इस बात का आप लोगों को बिल्कुल ध्यान रखना है। तो गाइस जितने बच्चे नए आए थे उन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ही लिया होगा, जितने बच्चे क्लास में हो सभी इस वीडियो को लाइक कर ही लिए होंगे। बट जो नए बच्चे हैं अगर मेरे को कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर मेरे मेल आईडी में मुझे कनेक्ट कर सकते हैं। गाइस प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लो ताकि क्लास की पीडीएफ मैं आप लोगों को शेयर कर सकूं। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाओगे, मुझे कॉन्टेक्ट करोगे तभी आप ज्वाइन हो पाओगे। मैं लिंक आपको शेयर कर दूंगी एंड वहां पे आपको टेलीग्राम चैनल में जो है क्लास की पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। ठीक है, तो आज की क्लास हम करते हैं यहीं पे खत्म और मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में प्रतिरोधों के संयोजन के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।